हेलो गाईज तो कैसे हैं आप सब आज जो इंट्रेस्टिंग सी स्टोरी में एक्स्प्लेइन करने लगी हूं उसका नाम है शूटिंग स्टार्स कि अजिया जाता है या पिर प्रोमोशन करनी होती है और उसकी बेल किसी भी टाइम पर रहिंग कर सकती है उसकी कोई परस्नल लाइफ ही नहीं बची थी इन आइडल्स की लाइफ में जितने भी प्रॉब्लम्स आते थे या फिर कोई भी स्कैंडल निकलता था वह सब मैनेज कर वो हान की जिम्मदारी होती थी अब इसके साथ साथ हमें दिखाते हैं कि उसकी एजंसी का सबसे बड़ा हीरो सबसे बड़ा आइडल टॉप पिट स्टार तैसंग है और तैसंग ही उसे सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम्स भी क्रियेट करके देता है लेकिन आजकल उसकी लाइ पर काफी खुश भी नदर आता है आज ओहान एक बलाइन डेट पर जा रही होती है वो सोचती है कि फाइनली मुझे भी अपने लाइफ में लव मिल ही जाएगा इन आइडल्स के लव प्रॉब्लम्स को सॉल्फ करते करते हैं लेकिन जैसे ही वो वहाँ पहुंचती है तो उ से इसी बारे में बात करने लगता है कि तुम किन किन सुपरस्टार्स को जानती हो कौन से आइडल्स कैसे दिखते हैं वो कैसा बहेव करते हैं वो तो इनकी बातों से तंग आ चुकी थी और तो और उसे सबस्दा गुस्सा इस बात पर आता है कि जब उसे पता चलता है कि उ पैसंग को बहुत लाइक करती है और वो शायद उसका आटोग्राफ या फोटोग्राफ मांग नहीं वाला था कि इतने में उसे एक एमरजनसी कॉल आ जाती है एक स्कैनल ब्रेक हो गया था किसी और सूपरस्टार का और इसी से रिलेटेड उसे एमरजनसी में बहुत से प्रॉ दूरी थी अब जैसे ही वो इस सारी चीजों को मैनेज करके घर पहुंचती है तो अपनी एक कोल ड्रिंग निगालती है लेकिन उस पर भी उसे तैसंग का ही फेस नदर आता है यह देखकर उसे इतना हुस्सा आता है कि वो उस तिन पैक को ही कुचुर मुचुर करके डस्ट पार्टनर अब उसके बाद नेक्स डे वो अपनी एक रिपोर्टर फ्रेंड से मिलती है और इस फ्रेंड का नाम है चोई और चोई हमेशा अपनी लव लाइफ को लेकर कोई न कोई अडवेंचर करती ही रहती है कभी अपने से चोटे लड़कों से डेट करती है तो कभी बह चाने में सरफ एक महीना रह जाता है और यह सोचते हुए ओहान को बहुत जादा टेंशन होने लगती है कि वो दुबारा से आकर मुझे तांग करेगा में लिए प्रॉब्लम्स क्रियेट करेगा जो अफ्रीका जा रहा था तो वह समय भी उसे याद आने लगता है उसके फै यहाँ पर उसकी एक कोलीक थी जिसका नाम जियोंग था और एक और कोलीक था जिसका नाम था कंग और यह जियोंग और कंग उसके काफी अच्छे फ्रेंड्स होते हैं यहाँ पर उनकी कंपनी का एक लीगल एडवाइजर भी हमें दिखाई देता है जिसका नाम मिस्टर डो वो एक बहुत बड़ा एटर्णी होता है और उसके बारे में ये बात भी पता चलती है कि वो पैसे के लिए ये जौब नहीं कर रहा बलके वो सिरफ फान के लिए ये सारा कुछ करता है वरना पैसे की उसे कोई जरूरत नहीं वो एक चैबल है वो सिरफ टाइम पास के लिए ये जौब करता है और वो उनलों को क्लिरली कह देता है कि 6 बजे के बाद मैं काम नहीं करता इसलिए 6 के बाद मुझे किसी भी प्रॉबलम को लेकर कोई भी कॉल ना किया करे अब वो लोग एलिवेटर में खड़े होकर मिस्टर डो के बारे में ही बात कर रहे होते हैं कि वो कितना लगी इंसान है काश हम लोग भी ऐसे हो सकते कि 6 के बाद हमारी अपनी प्राइवेट लाइफ होती लेकिन हर किसी की किसमत ऐसी नहीं होती उनकी जौब तो 24-7 की थी वेल आज उनके ऑफिस में कुछ नए इंटरनीस आये होए थे कांग के पास जो नहीं असिस्टेंट आया था उसकी हरकतें देखते ही पता चल जाता है कि वो कितना स्मार्ट है क्योंकि उसे तो प्रिंटर भी यूज़ करना नहीं आ रहा था और उसे देखते ही ओहान सोचने लगती है कि काश मेरे पास जो असिस्टेंट आया हो वो इसकी तरह करना हो कुछ तो स्मार्ट हो और पिर हमें पता चलता है कि उसके पास जो रड़की आया है उसका नाम बो इन है लेकिन वो आते ही सबसे पहली बात ये करती है कि मैं तैसंग की बहुत बड़ी फैन हूँ कि अवो मुझे यहां पर दिखेगा और ये सुनते ही ओहान का मूट पिर से खराब हो जाता है दूसे दरफ तैसंग को अफरीका में दिखाते है वो अपना सारा काम रैप अप करके अब आपसी की तैयारियां कर रहा होता है उसका फ्रेंड उससे पूछता है कि क्या तुम्हें कोरिया में किसकी सबसे ज़ादा याद आती है तो उसके फेस के सामने सरफ एक ही चेहरा आता है और वो था ओहान का अब इनके बीच ऐसा कौन सा रिष्टा है यह तो हमें आगे गाकर ही पता चलेगा अब नेक्स टीडे कंग अपनी एक इमर्जिंग स्टार को हैंडल करने गया हुआ था कितने में उसे ऑफिस एक एमर्जनसी की कॉल आ जाती है और पता चलता है कि एक सिलेबरिटी मिस सॉंग को उनका सक्रिप्ट वेस्ट पेपर्स पर प्रिंट करके दे दिया गया है और इसी वज़ा से वो बहुत हुसा करती है और ये कारणामा किसी और ने नहीं बलके कंग के नए इंटर नी जंग नहीं किया था अब यहाँ पर कंग को उस सिलेबरिटी को उसी की ही लेहाँ से हैंडल करना होता है उसे पता था कि सॉफ्ट हार्टिड है तो वो उसके सामने जंग को बहुत डांटता है और कहता है तुम जॉब से फाहर कर दिये गए हो यह देखकर उसका मन पिगल जाता है और उन कहती है इसनी चोटी बात पर ऐसा ना करो और उसे कहती है तुम्हारा लास चांस है अब जंक तो बच गया था लेकिन कांग सोच रहा था अखे मेरा ये असिस्टेंट मेरे किस काम का है अब नेक्स्ट दे ओहान ने अपने फिजिकल चैक अप के लिए जाना था उसकी सुबा ही सुबा थोड़ी तबियत हराब हो जाती है क्योंकि उन्हें पेट साफ करने की दवाई दे दी गई थी लेकिन इसके साथ ही उसका दिन उसे लगता था कि बहुत बुरा गुजरने वाला है क्योंकि गलती से उसे टीवी आन हो जाता है और टीवी पर तैसंग की फोटो जो उसने आज सबसे पहले देखी थी अप रिमोट से वो उसी टीवी को आफ करना चाहती थी क्योंकि वो तैसंग की शक्री स्विदादा बरदाश नहीं कर सकती थी पर यही करते करते उसे सोफे के नीचे से एक पुरानी सी फोटो मिलती है और यह फोटो तैसंग की और रोहान की थी और यहां पर वो दोनों कपल लग रहे थे और ऐसा लग रहा था कि जैसे वो युनिवर्स्टी में ही कर्थे भी बढ़ते हो वो यह फोटो देखते ही सोचने लगती कि कभी किसी के हाथ ना लगे और उसे वेस्ट कर देती है जब कि उदर हमें तैसंग को दिखाते हैं वो बच्चों के साथ अफ्रीका में बहुत अच्छा समय बिताता है वो बहुत काइंड हाटेड और स्वीट दिखाई दे रहा था लेकिन वो आजकल बहुत एक्साइटेड था क्योंकि वो जल्दी कोरिया वापस जा रहा है अब जब यह तीनों फ्रेंड्स फिजिकल चेक अप के लिए गए हुए थे तो वहीं पर ही उनका एक पुराना सीनियर भी पहुँचा हुआ होता है जिसका नाम मिस्टर हान है आजकल उसने उनकी एजनसी छोड़ एक और एजनसी जोईन की हुई थी लेकिन वहाँ पर भी उसका वो ही हाल था जैसे इन तीनों का इस एजनसी में था उसे भी एमरजनसी की कॉल आ जाती है और लगता है कि फिजिकल एक्जैम ही छोड़ कर जाना पड़ता है अब ओहान और यॉंग तो अपना फिजिकल एक्जैम आज क्लियर कर ही लेते हैं लेकिन बिजारा कंग उसे एमरजनसी कॉल आ गई थी और बस ओहान बिजारी के साथ भी कुछ ऐसा ही होता है वो उस्पिटल गाउन में ही लेटी हुई थी कि उसे भी एक कॉल आ जाती है और पता चलता है कि सोशल मीडिया पर तैसंग के बारे में एक निउस चल रही है और वो ये है कि उसने अफरीका में किसी की ठुकाई लगा दिया है वोलीबॉल खेलते खेलते अब वो नहीं कपड़ों में भागती है अपने आफिस पहुंच जाती है और उसी निउस को हैंडल करने लगती है इंदी एंड सारा कुछ उसने बिल्कुल क्लियर कर दिया था अब उसकी घाड़ी भी खराब हो गई थी वो बस से जा रही होती है तो रास्ते में लोग तैसंगी तारीफें कर रहे होते हैं वो कहते हैं कि वो इतना सूीट है अफ्रीका में इतने सारे काम कर रहा है उसकी पबलिसिटी तो आजकल आसमानों को छू रही थी और कोई मानने को भी तयार नहीं था कि वो किसी पर हाथ उठा सकता है या पिर कभी गुसा भी कर सकता है उसकी स्माइलिंग फेस को देखकर लगता है कि वो एक इनोसेंट एंजल है लेकिन उसकी रियालिटी क्या है यह तो ओहन बहुत अच्छे से जानती थी उसका ट्रू फेस वो जान जाती है कि उसकी वॉली बॉल में लड़ाई हुई क्यों थी उसे इतने अच्छे से जानती थी वो समझ जाती है कि एक्छली वो उपर फेस पे तो स्माइल रखे हुए था लेकिन उस दूसरे प्लेयर ने या तो उसे इतनी इंपोर्टेस नहीं दी होगी या फिर वो उससे बैटर खेल रहा होगा तभी बदला लेने के लिए तैसंग ने उसे टक कर मार दी थी और एक्छली हुआ भी कुछ ऐसे ही था तैसंग अपने से आगे किसी को बरदाश्टकर ही नहीं सकता था और उस लड़के ने तो इतनी बड़ी गलती की थी उसे इगनूर करने की वेल अब नेक्स डे कांग ऑफिस में आता है तो वो कहने लगता है कि आज मुझे अपने असिस्टेंट जंग की एक बहुत बड़ी क्वालिटी पता चली है और वो ये है कि वो एक परफेक्ट ड्राइवर है एक्शली इससे पहले वो एंबुलंस की गाड़ियन ड्राइव किया करता था और वो इतना स्मूध ड्राइवर है कि उसे किंग आफ ड्राइवर्स बोला जाए तो घलत नहीं होगा वेल अब ओहान अपनी काफी लेने के लिए जा रही होती है कितने में पीचे से कोई उसे आवाज देता है वो मुड कर देखती है तो सर्प्राइज रह जाती है कि तैसंग वापिस आ गया है उसे तो तीन दिन बाद आना था वो आते ही उसे मिलने के लिए आता है और उसे देखते ही उसके कान में कुछ बोलता है और वो यही शब्द थे कि तुम बहुत अच्छे मूड में दिखाई दे रही हो लेकिन आपैसा नहीं होने वाला मैं तुम्हारा मूड रूइन करने के लिए आया हूँ अब बस बिचारी ओहान जानती तो थी कि उसने आ जाना है लेकिन तीन दिन पहले ही वो पहुँच गया और अब उसकी बैंड बजनी स्टार्ट हो जाएगी अब नेक्स्ट ही दे तैसंग मीडिया के सामने एक अपियरनस देता है एक प्रेस कॉंफरेंस की शकल में अपने अफ्रीका के विजट के बारे में उनसारों को ब्रीफ करता है और बताता है कि उसने वहाँ क्या क्या एक्सपिरियंस किया है और इसी बीच वो ओहान की तरफ देखते वे मीनिंग फुल वर्ट बोलता है और वो ये थे कि मैं कोशिश करूँगा कि मैं अच्छे मूड में रहूँ अब बस उसके आने के बाद बिचारी वो हान की तरफ की नीदे भी उड़ जाती है एक दिन वो एक सपना देखती है जिसमें उसे नजर आता है कि तैसंग उसके सामने खड़ा हुआ है और अपने पेंट की जिप खुलने की कोशिश कर रहा है वो डर जाती और उसके अंके खुल जाती है और उसके बाद नेक्स्ट मॉनिंग वो जब आफिस जा रही थी तो हर तरफ सिर्फ और सिर्फ तैसंग की ही फोटोस दिखाई दे रही थी उसकी पब्लिसिटी की जा रही थी और तो और बिन बुलाय महमान बनकर उनकी मीटिंग्स में भी पहांच जाया करता था और हान बहुत तंग थी सोचती है कि इसे जल्द से जल्द कोई प्रोजेक्ट मिले और यह अपनी शकल गुम करे और नहीं ऑफिस में मेरे सामने ऐसे बैटे मुझे चिडाता रहेगा वो बिचारी बहुत तंगा जाती है और यही बात वो शेयर करने लगती है मिनियू से मिनियू आजकल नया मैनेजर था जो कि तैसंग को असाइन हुआ था वो हर वकत स्माइल करता रहता था और यहान उसे पूछती है कि तुम तैसंग के साथ रहते हुए भी इतने अच्छे मूड में कैसे रह सकते हो यह इंपॉसिबल है तुम फेक कर रहे हो ना लेकिन मिनियू इतना शांत रहता है और अभी भी फेस पर स्माइल रखता है कि ओहान को बिलीव ही नहीं होता इतने में ओहान देखती है तो उसकी नई आई हुई इंटरनी वो इनने एक आर्टिकल में स्पैलिंग की मिस्टेक कर दी थी जिसकी वज़ा से एक बहुत बड़ा बाबाल खड़ा हो जाता है वो आर्टिकल एक सूपरस्टार के बारे में था इससे पहले कि क्रिटिक्स और सोचल मीडिया के दूसरे लोग इस पर मेम्स बनाना स्टार्ट करते वो तुरंध ही उस आर्टिकल में एडिटिंग करा के उसे बलकुल ठीक करा देती है लेकिन इसी बीचु बहुत फ्रस्ट्रेट हो गई थी और उसे दो चाट चीखें भी मार दी थी उसका हमेशा से रियक्शन ऐसा ही होता था और तैसंग उसे इस तरह से फ्रस्ट्रेट होता देख बहुत इंजुआई करता है लेकिन साथी साथ उसे कहते हैं कि तुम वो इनको क्यों डांट रही हो क्या तुम भूल गई हो छे साल पहले तुम से भी ऐसी ही मिस्टेक कुई थी यह सुनता ही ओहान उसके मूँ पर हाथ रखती है और उसे अपने साथ रूफटॉप पर ले जाती है और कहती है कि वो इंसिडेंट प्लीज मत दोहराना मैं तुम से बहुत दफ़ा माफी मांग चुकी हूँ लेकिन तैसंग कहने लगता है कि तुम्हें क्या लगता है छे साल क्या छे सौ साल हो जाए मैं फिर भी यह नहीं भूलूँगा तुमने मेरे बारे में क्या लिखा था मुझे आज भी रात को ठांग से नीद ही नहीं आती मुझे तुम्हारे उसी आर्टिकल के वज़े से साइकोलोजिकल इश्यूस भी होने लगे है एक नहीं तुम्हारी सौ माफियां भी कम है अब यह इश्यू क्या था इसी को लेकर उस सारे लोग आपस में डिसकुशन करने लगते हैं जो कि आफिस में नए थे वो सोचने लगते हैं कि ऐसा कौन सा इंसिडेंट हुआ था छे साल पहले जिसे लेकर ओहान और तैसंग की आज लड़ाई हुई है उन्हें लगता है कि ओहान और तैसंग एक दुसे से काफी क्लोज भी दिखाई देते हैं और तैसंग बहुत तंग करता है और उहान को बुली करता रहता है कहिए दूनों सीक्रेट लवर तो नहीं जो दुनिया के सामने हेट दिखाते हूं लेकिन मन ही मन में प्यार करते हूं लेकिन फिर उन्हें ख्याल आता है कि अगर ऐसा होता तो और उहान ब्लाइन डेट्स पर क्यों जाती इतने में मिस्टर हान भी उनकी बाते सुन लेता है और उनके पास आकर बैठ जाता है वो उन सबसे वहाँ का सीनियर था तो उनको बताने लगता है कि मैं बताता हूँ छे साल पहले क्या हुआ था तब वहाँ ने नई नई जॉब स्टार्ट की थी और यहाँ पर उससे एक टाइपिंग एरर हो जाता है और यह आर्टिकल था तैसंग के बारे में जहाँ पर उसने लिखना था कि तैसंग इस इंपोर्टन्ट लेकिन वो तैसंग इस इंपोर्टन्ट लिख देती है और important का मतलब होता है नाम अर्द और बस जैसे ही ये article पब्लिश होता है उसके बाद मिंटो में ही ये viral भी हो गया था और इसके साथ साथ तैसंग के बारे में उल्टी सीधी memes अर जगा viral हो जाती है इतनी बड़ी गलती ये गलती नहीं बलके एक disaster था जो कि उस टाइम पर ओहान कर चुकी थी और उसके बाद और उसके बाद वो clarity देते हुए एक reporter को कह देती है कि नहीं नहीं तैसंग ऐसा नहीं है बलके वो very healthy है और पर very healthy को लेकर भी उस पर और memes बनने लगती है बिचारे की reputation का band बच जाता है और फिर उसके बाद ये article तो remove हो ही चुका था लेकिन तैसंग रेश ड्राइविंग करता हूँ आफिस पहुंचता है और उसके बाद वहाँ पर आकर किसी share कितरा धारने लगता है कि ये किसने article लिखा था किससे ही घलती हुई थी typing में मैं उसे बरबाद करके रख दूँगा उस टाइम पर ओहान अपने डेस्क से बाग कर कहीं चुप चुकी थी लेकिन एक खाली डेस्क देखकर उसे समझा जाती है कि कोई और नहीं बलके यही लड़की थी वो भी उसके पीछे भागने लगता है वो जाकर लेडिस वाश्रूम में चुप जाती है पर तैसंग दिवाना था वो वहाँ पर भी गुस जाता है इवन के वो जिस टॉयलेट में चुपी थी वो उसके दर्वाजे के उपर चटकर बैट जातर से धंकिया देता है कि तुम अभी के भी बाहर निकलो वो उसे अपना सबूत देता कि मैं इंपोटेंट नहीं हूँ इससे पहले ही बाकी कुलीक्स पहुँचे जाते और तैसंग को वहाँ से उठा कर ले जाते इससे पहले कि वो अपनी जिप खोलता और बस यही सपना था जो ओहान को आज कल भी अकसर रातों में आया करता था लेकिन हमेशा उसके सपने में जिप कोलने से पहले पहले बाज लग जाता था उसके सपने भी सेंसर हुआ करते थे लेकिन वो दिन था और आज का दिन है जो कि बहुत टॉप का था लेकिन वो इंकार कर देता है वो कहती है बहुत से लोग इस ट्रोल के लिए मरे जा रहे है तो वो आगे से कहता है उन्हीं मरने वालों में से किसी एक को ये करने दोना मैं तो ये नहीं करने वाला अब नेक्स डे तैसंग का एक फोटो शूट होता है और उस शूट में वो एक्स्ट्रीमली होट दिखाई दे रहा था उसका कमबैक बहुत सुपर्ब होता है और इस फोटो शूट के साथ उसकी पुबलिसिटी दुबारा क्लाइमेक्स पे पहुँच जाएगी लेकिन आज के दिन वोहान बहुत खुश दी क्योंकि उसने बोला था कि वो शूट पर साथ जाएगी लेकिन वो जान बुझ की डॉच कर देती और आफिस में रह जाती एक दिन वो तैसंग के बगएर यहां सकूम से गुदारेगी आफिर उसके बाद हमें 6 साल पहले दिखाते हैं जब यह इंसिडेंट हुआ था तब वोहान को जॉब से निकाला जाने का फैसला किया था लेकिन सीईयो को कोई रोक देता है और वो कोई और नहीं बलकि तैसंग ही था क्योंकि कहता है कोई बात नहीं उससे गलती हुई है मैं उसे माफ करता हूँ लेकिन बाद में उसने फैसला किया था कि इतनी जल्दी उसे यहां जॉब से निकल वाके उसका टॉर्चर क्यों एंड करूं वो कहीं और जॉब कर लेगी मैं यहीं पर उसे रखूंगा और उसे हर रोस तांग करूंगा सता हूँगा अब उसके बात तैसंग एक दिन रात को अपने घर पहुचा हुआ था वहीं परी उसके पैरों में आकर एक स्क्रिप्ट गिरता है और वह वही था जिस ड्रामे में कास्ट करने के लिए उसे ओहान कह रही थी वह स्क्रिप्ट को रीड करने लगता हैं वह वाकी इंट्रस्टिंग था लेकिन वह ओहान से पूछता है कि तुम मुझे इस ड्रामे में क्यों कास्ट कराना चाहती हैं I was curious तो आगे से कहने लगती है कि मैंने तुमें बहुत सारे डिफरेंट ड्रोल्स में देखा है लेकिन इस करिक्टर में मैं सोच रही थी कि तैसंग क्यास अंपले करेगा वह एक तरह से उसे चैलेंज कर देती है और यह सुनने के बाद तैसंग फैसला कर सैंगो मैं यह चैलिंज लूँगा और इस डिफिकल्ट रोल को मैं एकसेप्ट करने वाला हूँ और स्क्रिप्ट रीड करते हुए मनी मन में बोलता है कि देखना ओहान मैं तुम्हें हैरान करके रख दूँगा कि इस रोल में तैसंग इतना होट भी लग सकता है और फिर नेक्स टे एक और बात पता चलती है वो ये है कि कंग एक बहुत सुपर्ब मैनेजर था और इस नए ड्रामा में तैसंग के साथ अपनी एक इमर्जिंग एक्ट्रिस दाहे को कास्ट करा लिया था दाहे ये देखते ही बहुत खुश हो जाती है उसे स्टार्ट में इतना बड़ा प्रोजेक्ट मिल गया था और वो भी तैसंग के साथ यहीं पर हमें पता चलता है कि दाहे तैसंग की दाहे हार्ट फैन है और उसने कमरे में जगा जगा उसके पोस्टर लगाए हुए है उसका तस अपना पूरा हो जाता है कि वो तैसंग के उपोजिट काम करेगी आजकर उनकी एजनसी को एक नए स्टार की ज़रूरत थी वो लोग एक्टिंग के आडिशन ले रहे होते हैं लेकिन यहाँ वहाँ पर तरह तरह के एक्टर्स देखती है जो कि ओवर एक्टिंग की दुकान थे यह देखते ही उसका दिल तूट जाता है कि वो कहां से एक्टर दलाश करे लेकिन उसके बाद उसे एक जगा पर एक शेफ दिखाई देता है जिसके बाहर लड़कियों की लाइन लगी हुई थी वो जाकर देखती है तो वो शेफ एक्स्ट्रीमली हॉट था और उसकी लुक्स बिलकुल एक सूपरस्टार वाली थी उसे देखते ही कोई भी लड़की दिल दे सकती थी वो सोच लेती है कि मैं इसे अपने एजनसी का सूपरस्टार बना करी रहूंगी जबकि वो हान आ जाते हुए देखती है कि एक बोर्ट था जिस पर तैसंग की स्माइलिंग फोटो लगी हुई थी उस फोटो के अंदर आज किसी ने गाड़ी ठोक दी थी यह देखते ही वो मानी मन में बड़ी खुश होती है लेकिन जैसे ही ओफिस पहुंचती है तो पता चलता है कि उसके अंदर जिसकी गाड़ी ठोकी थी कोई और नहीं था बलके तैसंग की खुद की गाड़ी थी और वो गाड़ी उसका मैनेजर अखेला ही उस वकत मिन्यू ड्राइव कर रहा था और मिन्यू ने एक्सिट अपनी फ्रॉस्ट्रेशन निकाली थी तैसंग उससे भी बहुत तंग करता था वो सोचता है कि आज तक उसने फेस पर उसे स्माइल करते हुए ने देखा लेकिन हर फोटो में वो क्यों इतना स्माइल कर रहा होता है और बस गुस्से में आकर उसने उसकी स्माइलिंग फोटो पर गारी ठोकती थी अब इतनी बड़ी गलती के बाद अफकोर्स वो उसका मेनेजर तो रह नहीं सकता था तो तैसंग कहता है कि मेरे लिए नया मेनेजर तराश करो और हाँ इस दफ़ा मेनेजरी क्वालिटी ये होनी चाहिए कि वो एक सुपर्ब ड्राइवर हो मुझे एक अच्छा ड्राइवर चाहिए और अच्छा ड्राइवर कौन हो सकता है कांग ये सोचने लगता है और फॉरन ही उसके मांड में एक इनसान आता है और वो था जंग जंग से अच्छा ड्राइवर उसने आज तक नहीं देखा था तो वो सोचता है कि क्यों ना इसी कोई तैसंग के साथ फिट कर दू आज तैसंग आफिस में आता है रोहान से कहने लगता है कि तुमने मुझे एफरिका बेजा था तुम्हारे कहने पर ही गया था वो आगे से कहती अपनी फैक्ट्स राइट करो मैंने सरफ कहा था तुम मानो या ना मानो तुम्हारी मर्जी थी लेकिन वो आगे से कहने लगता है कि वहाँ पर तुमने मुझे एक दफ़ा भी कॉल नहीं की वो मन ही मन में बड़ा दुखी दिखाई दे रहा था और इसके साथ ही हमें पता चलता है कि उसे जब भी कोरिया से कोई पार्सल आते थे तो उसमें तलाश करता था कि कुछ तो ओहान ने भी बेजा होगा शायद कोई लैटर कोई गिफ्ट या पर एक कॉल ही कर दे लेकिन उसने कभी भी उससे कॉंटेक्ट नहीं किया था वो उसकी कॉल सुनने के लिए तरसता था और तो और कभी वीडियो कॉल करता था और पीछे आफिस में उसे हान दिखाई देती थी तो उसका मन करता था कि ये आए और मुझे हाई बोले लेकिन वो हमेश उसे इगनोर करके निकल जाती थी और इसी वज़ा से उसे कभी कभी रातों को नीन भी नहीं आती थी कि वो मुझे इतना इगनोर कैसे कर सकती है अब इसी लम्हें उनकी पी आर टीम को एक निउस मिलती है और वो निउस ये थी कि तैसंग की एक गर्फरेंड है और वो उसकी युनिवरस्टी टाइम की स्वीट हार्ट भी है वो जब फोटोस देखते हैं तो पता चलता है कि वो फोटोस तैसंग की ओहान के साथ हैं उन्होंने एक युनिवरस्टी से पढ़ा था और वहीं से ग्रेजुएट किया ही कट थे वो दोनों लव बर्ड्स हुआ करते थे ये देखते ही वो लोग हैरान रह जाते हैं कि ये कैसे पॉसिबल है और यही फोटो वो जाकर ओहान को भी दिखाते हैं और दोनोंने ये नियूस क्लियर कर दी थी फैल नहीं नहीं दी थी लेकिन फिर भी ओहान बहुत जादा परेशान हो जाती है कि आएंदर कभी ये फोटो सामने ना आए अब तैसंग पारकिंग में जा रहा था तो वही पर ही वो देखता है कि उसका एक को स्टार है जिसका नाम जूइन है वह इतने अरसे बाद उसे देख रहा था उसे देखते ही बड़ी खुशी से मिलता है लेकिन जूइन उससे कहने लगता है कि मेरे पास बहुत कम समय बचा है प्लीज मुझे माफ कर देना अगर मुझसे कोई भी गलती हुई हो और यहीं पर यहाँ पता चलता है कि जूइन आज कर लेक ऐसा करेक्टर कर रहा है जिसमें वो जल्दी मरने वाला है और इस करेक्टर में वो इतना गुस गया है कि वो रियल लाइफ में भी ऐसी एक्टिंग करने लगता है और तो उसने खुद को तो पागल बनाया हुआ था और अपने साथ साथ वो अपने मैनेजर को विसाइक को बना देता है और जब उसका लास्ट सीन शूट होता है जिसमें उसकी जान जा रही थी तो उसके बाद वो तो होश महीं नहीं आता वो भी बेहोश हो गया था और वो उसे उठा कर किसी तरह से हॉस्पिटल लेकर जाते है और हॉस्पिटल पहुँचते ही उसका मैनेजर भी बेहोश हो जाता है क्योंकि उसकी विसाइकी पर बहुत असर हुआ था सरफ इसी करेक्टर की वज़ा से जूरे इनके इतने इस करेक्टर में गुज जाने और ओवर एक्टिंग की वज़ा से जबकि उदर यॉंग उसी शेफ के पास पहुच जाती है वो उसे कन्वेंस करने की कोशिश कर रही थी कि तुम सूपर स्टार बन जाओगे हमारी एजंसी बहुत बड़ी है लेकिन उसे इस सब में कोई इंटरस्ट नहीं था वो साफ इंकार कर देता है अब उसके बाद यॉंग अपने बॉस के पास एक दफ़ा जाती है और उसे बताती है कि मुझे एक हिडन जैम मिला है वो बहुत बड़ा सूपर स्टार बन सकता है उसमें हर क्वालिटी है लेकिन वो एक्टिंग के लिए ये सूपर स्टार बनने के लिए मान ही नहीं रहा मैं उसके बहुत आगे पीछे चक्कर लगा रही हूँ तो आगे से मेनेजर उसे कहने लगता है कि बता है लोगों को साइन करने के लिए बहुत जादा इंडियूरंस चाहिए और इसके साथ ही वो अपने स्टोरी सुनाने लगता है जब उसने तैसंग को तैयार किया था अपनी ही अजनसी में सूपर स्टार बनाने के लिए वो बोलता है एक ब्रिलियंट सा ब्राइट सा सनी डे था जब मुझे तैसंग नजर आया था वो तब स्कूल स्टूडेंट हुआ करता था मैंने उसे देखा था और पहरी नजर में पहचान गया था कि वो एक आइडल का फेस है लेकिन बताता है कि उसकी एक्टिंग और उसकी सिंगिंग जितनी जबर्दस्त है उतनी ही ओफुल उसकी आर्टिस्ट वाली स्किल्स थी जो कला वो अपनी पेपर पर उतार रहा था वो किसी बच्चे के जैसी थी वो बताता है कि तैसंग ने आगे पीछे मेरे से बहुत चक्कर लगवाए वो कभी भी नहीं मानता था इंदी एंड उसने मुझे धंकी भी दे दी थी कि अगर अंकल आप मेरे पीछे आड़ तो मैं पुलिस को इन्फॉर्म कर दूँगा आप यॉंग एकसाइटड हो जाती और पूछने लगती है कि फिर आपने उसे कैसे मनाया मैंने जरूसे अपने करीब बुलाता है और कहता है कि ये तो एक सीक्रेट है जो मैं तुमें कभी भी नहीं बताऊंगा उदर हमें तैसंग को दिखाते हैं जो कि सोफे पर लेटा अपना स्क्रिप्ट पढ़ रहा था लेकिन साथ ही साथ उसे ओहान की याद भी आ रही थी और उसे ऐसा लग रहा था कि ओहान ने अफ्रीका में रहते हुए मुझे इसलिए कॉल नहीं की थी क्योंके वो दोनों इतने ख्लोज इनाफ ही नहीं क्या मैं उसकी लाइफ में इतना सा भी इंपॉर्टन नहीं हूँ यह सोच कर उसे बहुत खुस्सा आता है जबकि उदर हमें मिस्टर डू को दिखाते हैं उसके पास ओहान आती है और कहती है कि स्ट्रेस इंडेक्स फॉर्म हमारे सारे इंप्लॉईस को भरना होता है यह उनकी साइकोलोजिकल हेल्थ को लेकर उनकी सारे इंप्लॉईस ने फिल करना था वो यह फॉर्म देखकर चरी जाती और मिस्टर डू सोच रहा होता है कि स्ट्रेस इंडेक्स इनकी पूरी एजंसी में सबस्दा हाई तो ओहान का ही होगा जब कि ओहान जब वापस ओफिस में पहुंचती है तो पता चलता है कि जंग यही फॉर्म देने के लिए जाता है तैसंग के पास लेकि उसे जैसे ही पता चलता है कि ओहान ने भेजा है तो घुस्ते में उसे बगा दिते czy मैं कभ़ी फिल नहीं करूंगा और उसके बाद ओहान उसे बार बार कॉल्स करती रहती रहती है लेकिन तैसंग उसका फोन ही नहीं उठाता ऐसा लग रहा था कि जैसे वो बदला ले रहा है पूरा एक साल एफरीका में उसनों से कॉल भी नहीं की थी और अब वो से कॉल करवा करवा के सता रहा था और खुद फोन नहीं उठाता था जबकि दूसरी दरफ हमें एक बात पता चलती है और वो ये थी कि तैसंग का पुराना मैनेचर जिसका नाम मिनी हूँ था वो अपसा अजंसी से निकाला जा चुका था लेकिन अब वो मिस्टर हान के साथ काम करता था उसने उसे अपने साथ हायर कर लिया था और वो कहने लगता है कि यहां पर स्ट्रेस दूसरी कंपनी की निसबत काफी काम है उजर तैसंग उसने तुझे से ठान लिया था स्ट्रेस इंडेक्स फॉर्म मेने भरना ही नहीं है और जितना हो सके मैकसिमम स्ट्रेस दिलाना है ओहान को वो बार बार उसे कॉल्स करके कन्विंस करने की कोशिश करती है पर वो मानता ही नहीं है अब वोहान को इतना ज़्यादा टेंशन होने लगती है कि वो अपने आपको रिलीफ्ट फील कराने के लिए आज सेनम आ जाती है तेटर में बैठती है तो पता चलता है कि एकलौती वहां की कस्टमर वो ही है वो बड़े मज़े से मुवी देखने लगती है उसे वैसे ही बहुत ज़्यादा वी आई पी फील हो रहा था लेकिन इतने में एक और कस्टमर भी उसके साथ आकर बैठ जाता है लेकिन पता चलता है कि वो कोई और नहीं बलकि तेहसंग है वहां कुछ भी बोलती मुझसे पहले ही तेहसंग उसे खामोश करा देता है और उसका स्टाइल कुछ इस तरह का था कि वहां को पुरानी यादे आने लगती है ऐसा लगता है कि जैसे उन्होंने पहले भी एक तफ़ा इकटे मुवी देखी थी और शायद वो यही मुवी थी अब वो मुवी खत्ब होने के बाद तेहसंग उसे बताता है कि यह मेरा परसनल सैनिमा है अपने प्राइवेसी के लिए मैंने पुरा के पुरा थेडर ही बुक करा लिया होता है यह सुनकर और कहने लगती है कि कभी कोई इच्छे काम भी कर लिया करू वो आगे से कहने लगता है कि इतने सारे कुएं को दुआया है पुरा एक साल अफ्रीका में जाकर रहा हूँ अब इसके बाद तुम मुझसे और क्या चाहती हो वो फिर से उसे ब्लेम करने लगता है कि तुम्हारी वज़ा से मुझे अफ्रीका जाना पड़ा लेकिन उहान कहने लगती है कि ऐसा कुछ नहीं है चाहो तो हम किसी और से डिसकस कर लेते हैं तो यह पता चल जाएगा कि तुम्हारी गलती है या मेरी अब वो एक कावन फ्रेंड के पास जाते हैं और उसी से ये बाद डिसकस करने लगते हैं अब एक साल पहले का सीन दिखाते हैं मिस्टर कंग के साथ तैसंग आ रहा था लेकिन कंग को पेट में दर्द होता है तो वो तैसंग को आगे अकेला ही भेज देता है और यहां पर तैसंग को हान नजर आती हैं वो उसे मश्वरा देने लगता हैं कहता है कि मुझे आफर आ रही है कि अफरीका में जाकर कुछ वॉलंटियर वर्क करूँ वो आगे से कहने लगते हैं कि तुम्हारा फ़ेस ही नही है वैलन्टियर वर्क करने वाला कहीं से बी नहीं लगता अ कि तुम के लोगां की हल्प कर सकते हो या पिर इसने दिन अफरीका में रह सकते हो अब ये सुनते ही उसे ऐसे लगता है कि जैसे मुझे ये चैलेंज कर रही है उसका चैलेंज अक्सेप्ट कर लेता है और बहुत गुस्से में उन्ची वाज में बोल देता है कि देख लेना फिर मैं तुम्हें करके दिखाऊंगा मैं पूरे एक साल के लिए अफरीका जा रहा हूँ और उसी टाइम पर जब वो साथ वारा दर्वाजा खोलता है तो पीछे पूरा कपूरा मीडिया खेड़ा हुआ था और उन्होंने ना सिर्फ उसकी फोटोग्राफ ले ली थी बलकि ये बात भी सुन ली थी और उसका इस तरह से गुसे में बोलना एक अनॉसमेंट की तरह पूरे मीडिया पर वाइरल हो जाता है कि तैसंग एक साल के लिए एफरीका जा रहा है वालंटिया वर्क करने के लिए अब इसमें गलती किसकी थी तैसंग की ये ओहान की ये तो कोई भी नहीं सुलजा पा रहा था लेकिन इंदी एंड कंग वहाँ पर कह देता है कि गलती तो सारी मेरी है जिसका उस दिन पेट खराब हो गया और तुम दोनों का हमना सामना हो गया या पिर गलती उस दरवाजे की थी कि वो वहाँ पर क्यूं लगा हुआ था और उसके पीचे मीडिया वाले खड़े थे अब नेक्स्ट सीन में हम देखते हैं कि तैसंग अपने घर पर बैटा हुआ था वो एक नियूस देखता है और वो ये थी कि एक लेजनरी एक्ट्रिस यून सीवू उसकी अपने हस्बंट से डिवोर्स हो गई है ये देखते ही एक दम तैसंग अपसिट हो जाता है और उसे कुछ पुरानी यादे आने लगती है ऐसा लगता था कि जैसे सीवू से उस तैसंग का बहुत पुराना रिष्टा है तब का कि जब वो बच्चा हुआ करता था लइन इतने में उसे ओहान की कॉल आ जाती है और ओहान बार बार उससे कह रही थी कि प्लीज वो फॉर्म फिल कर दो लेकिन वो मानता ही नहीं है ओहान को भी उसे टीज करना अच्छे से आता था वो दोबारा से उसे चैलेंज करती और कहती है कि तुम्हारा काम है सिर्फ स्ट्रेस देना इसलिए तुम्हारा तो कोई स्ट्रेस में लेवल आएगा ही नहीं वो आगे से कहता है कि तुम्हें क्या पता हम सूपरस्टार्स की अलाग टेंशन्स होती है वो दोनों चेलिनज कर लेते हैं अगर तो स्ट्रेस लेवल ओहान का जिएँगा तो वो जीट जाएगी और जो भी वो कहेगी बिना कंप्लेंट्स के तैसंग को करना पढ़ेगा लेकिन अगर स्ट्रेस लेवल जएदा आई आया तो बदले में वो कहते हैं कि ओहां तुम्हारे तीन महीने की सेलरी कटवा दूँगा अब उसके बाद हमें हॉस्पितल का सीन दिखाया जाता है जहां पर जियोंग आज जून हूं से मिलने के लिए आई हुई थी वो और उसका मेनेजर दोनों हॉस्पितल में अड्मिर थे और यहां पर वो सारे इकट्थे बैटकर उसके ड्रामे की वोही लास्ट एपिसोड देखते हैं जो शूट कराते कराते ही वो बेहोश हो गया था और वो देख देखकर वो तीनों बहुत रोते हैं एक्शली जून हो का दिल बहुत चोटा था और साथी साथ उसके मैनेजर और एसिस्टेंट का भी आपर यही बरिया में फ्लैश बैक भी दिखाते हैं एक्शली जियोंग ने जब जून हो को हायर किया था तो पता चलता है कि वो एक बैंक में काम किया करता था उसके आगे पीछे चल कि उसकी मिननत कर कि उसने स्टार बनवाया था वो कहता है कि मैं कभी भी एक्टर नहीं बनना चाता था लेकिन आज मैं रिग्रेट नहीं कर रहा मुझे ये काम करने में फन लगता है क्योंकि हर करेक्टर नया होता है हर प्रोजेक्ट भी दूसरी तरफ आज चॉय की तबियत खराब हो जाती है और उसे अपने साथ हॉस्पिटल में लेकर ओहान आती है लेकिन उस जैसे ही हॉस्पिटल पहुंचती है तो पता चलता है कि चॉय को एक अर्जंट वर्क आ किया है वहाँ पर एक एक्टर था जो खड़ा हुआ हॉस्पिटल के स्टाफ से लड़ाई कर रहा था यह सीन वो अपने फॉन में रिकॉर्ड कर लेती है और उसके बाद वहीं के वहीं बैठे इतनी तकलीफ में उसने अप्लोड भी करना होता है सबसे पहले एवन के उसे देखते हुए वहाँ पर डॉक्टर भी पहुंच जाते हैं और उसे घसीट कर अपने साथ ले जाना चाते थे लेकिन चॉयक अपने गाम की इतनी टैंशन थी कि उसे पकड़ कर वहाँ से लेकर जाना पड़ता है और वो बस चीखती चिलाती रह जाती है कि मिरी अब अप्लोडिंग पूरी नहीं हुई मुदर जियोंग वो एक दफ़ा दोबारा से उस शेफ को देखने के लिए जाती है और पता चलता है कि अब वो बचारा सीरियोक टैंशन में आया हुआ हुआ है एक्शली उसका रेस्टरांट बहुत अच्छा चल रहा था लेकिन बिल्डिंग ओनर थे उसका रेस्टरांट उससे चीन लिया था और कहा था कि अब यहां पर मैं खुद काम करूंगा वो परेशान हो जाता है और उसके बाद उसे यांग की ओफर मानने ही पड़ती है क्योंकि अफकोर्स उसे लग रहा था कि इस तरह से वो बहुत सारा पैसा कमा सकता है अब नेक्स डे तैसंग के अपने फैंस के साथ एक मीटिंग होती है वो वहां पर जाता है बहुत हैंसम दिखाई दे रहा था और उसके बहुत सारे फैंस आया हुए थे वो सब के साथ एक स्माइल से मिलता है आटोग्राफ्स और फोटोग्राफ्स देता है यहां पर रुखान उसे देख देखकर सोच रही होती है कि कितना डिफरेंट दिखता है जब फैंस के सामने जाता है और आफिस में एकदम सडू और खडू सबन के रहता है तैसंग को कुछ अच्छा लगता हो या ना लगता हो उसका मन करता हो या ना करता हो उसे हर वकत अपने फेस पर एक स्माइल सजाए रखनी होती थी क्योंकि अफकोर्स वो एक आइडल था और उसकी ये रिक्वाइर्मेंट थी जाब की इतने में वहाँ पर जग भी पहुच जाता है और जग आज तैसंग का कुछ सामान उहान को देता है और वहीं पर ही वो देख लेती है कि स्ट्रेस लेवल क्वेशनेयर का रिजल्ट भी आ गया है और उस रिजल्ट में सबसे ज़्यादा 100 पॉइंट्स तैसंग कही थे वो सोचने लगती कि 100 पॉइंट्स ये तो नमबर वन पर है स्ट्रेस लेने में पर इससे पहले कि उसे तीन महीने की अपनी सैलरी कटने की टैंशन होती उसे टैंशन होने लगते है कि जून हूँ का तो सिर्फ 90 था और इतने पर ही वो कॉलाप्स हो गया था इसका मतलब है कि तैसंग अपने दिमाग पर इतना ज़दा प्रेशर लिये हुए कहीं ये भी गिरना जाए और इतने में उसे लगने लगता है कि वो कॉलाप्स होने वाला है पर इसके साथ ही हमें एक पुराना सीन दिखाते हैं तैसंग का एक फाइटिंग सीन शूट हो रहा था वहां पर वो बहुत ज़दा एग्रेसिव दिखाई नहीं दे रहा था इसलिए वो लोग री शूट कराते हैं लेकिन तैसंग की नजरें अकसर ओहान को ये अपने शूट पर तलाश करती रहती थी आज भी वो नोटिस करता है कि ओहान बहुत खुश दिखाई दे रही है कुछ स्पेशल ड्रेसिंग भी की हुई है वो पूछता है कि आज ये कहीं जा रही है क्या तो उसे पता चलता है कि आज इसकी एक ब्लाइंड डेट है ये सुनता ही उसका तो खून खौलने लगता है और उसके बाद जब वो ये शूट दुबारा से कराता है तो आपकी बाद उसने सारे गुन्नों को फढ़का के रख दिया था इतना मारा था और इतना अच्छा वो शूट गया था कि सब हैरान रह जाते हैं लेकिन इतने में वो अपने आपकी फिंगर डैमेज होने की एक्टिंग करने लगता है कि शाद बन्योंगली की हड़ी टूट गई है लेकिन ये सारा कुछ वो ओहान को रोकने के लिए कर रहा था जबकि प्रेजेंट में ओहान को जब टेंशन होने लगती है कि तैसंग गिरने वाला है लेकिन असल में ऐसा नहीं हो रहा था उसका सिर्फ पैर मुड़ा था वो से बचाने के लिए एक बुलिट ट्रेन की तरह दोड़ती हुई जाती है लेकिन उसका पैर अटक जाता है और इंदियन उसकी लेंडिंग होती है तैसंग के कदमों में और वो भी पूरे मीडिया के सामने और इसके साथ ही स्लो मोशन में पिछे टाइटानिक का म्यूजिक भी बज़ने लगता है और फिर बस सीन शिफ्ट हो जाता है तैसंगी सब देख देखकर इतना इंजुआए का रहा था उसे लाइफ में इस से ज़्यादा सैटिसफेक्शन आज से पहले कभी भी नहीं मिली थी जबकि ओहान बिशारी पूरे मीडिया के सामने अपनी फुटिज वाइरल होने के बाद शर्मिंदगी के मारे बिस्तर में अपना मूँ चुपाए पड़ी थी अब नेक्स दें उसकी फ्रेंज भी उसका बहुत मजाक उड़ाती है और कहने लगती हैं कि तुम तो यूट्यूब स्टार बन चुकी हो तुम्हारी वीडियो पर टैन मिलियन से जादा व्यूज आ गए है अभी तो थैंक्स गॉड़ वहां पर तुम्हारा फेस क्लियर नहीं दिखा था वरना अभी तक लोग तुमें घेरे हुए होते तुम कौन सा किसी सुपस्टार से काम हो पर उसके बाद तैसंग का एक फोटो शूट चल रहा था ओहां जैसे उस शूट पर पहुंचती है तो तैसंग उसे तंग करने के लिए कैमरामेन को कहने लगते हैं कि आजकल एक नया पोस बहुत वायरल गया हुआ है क्यों ना क्यों इसमें भी मेरी फोटो बनाई जाए ज से कहने लगते हैं कि देखो बैठ सा तुम मुझसे हार गई हो मेरा स्ट्रेस लेवल तुम से कितना ज्यादा अब तीन महीने की तुम्हारी केटेगी लेकिन वह बिचारी बिचारा सा मूँ बना कर कहने लगती है कि मैं जितना एक साल मैं कमाती हूं उत्रा तुम एक घंटे किया है और हमारे ओफिशल पेज़ पर बहुत सारे व्यूज़ आए हैं यह वाली वीडियो और इंडिरेक्ली ओहान तुम तो हमें बहुत जादा वाइरल कर रही हो ओहान को यह समसुन कर शर्मिंदगी होती है और घुसा भी आता है उसका फेस उस वीडियो में क्लियर नहीं लेकिन फिर भी वो उसकी पॉब्लिश्टी बढ़ा रहे थे और तो और मिस्टर डो ने भी वो वीडियो नहीं देखी थी तो वो उसको भी मैंचन करते हैं और कहते हैं कि वीडियो जरूर देखना उसमें हमारी ओहान ने बहुत स्टंक दिखाए हैं यह सुनकर मुस्कुरा ने लगता है अब उसके बाद उस ड्रामे की सारी कास्ट आपस में एक मीटिंग करती हैं यहां पर दर ही भी आई हुई थी जो कि कंग के साथ थी वहां पर तरसंक को देख देखकर बहुत एकसाइटिड हो रही थी और कंग उसे बेस्ट ओफ लग भी बोलता है उसमें पहल जाता तो उसके मैनेजर को उसकी फिकर होती थी जो कि मिस्टर हान था ताकि किसी से बिगाड़े ना और पॉलाइट लीस का काम यहां पर चलता रहे है अब नेक्स हीडे एजनसी में वह हॉट वाला शेफ भी आ जाता है जिसका नाम सी डियोग था और यॉंग उसका सबसे इंट्रोडक्शन कराती है और बताती है कि हमारे एजनसी का नया सुबस्टार बनने वाला है और बहुत सी गर्स उसे देखकर बहुत खुश भी हो रही थी क्योंकि वह बहुत हैंसम दिखाई देता था जबकि उदर तैसंग के घर पर आजे कोर्ड डेड़ी आती है जिने ह बहुत रिस्पेक्ट से बुला रहा था और उनका नाम मिसवान था ऐसा लग रहा था कि जैसे उसकी पुरानी केर टेकर है उदर ओहान पी कहने लगता है कि मैं हैरान हूं कि तैसंग का स्ट्रेस लेवल हंड़र पर कैसे पहूंच गया शादिया मूड के साथ था उसका जान पर अपसेट बैटा हुआ था और इसी बात से हमें एक बात कंफर्म हो जाती है और वो ये थी कि हो हान को भी कहीं न कहीं हर टाइं तैसंग की फिकर लगी रहती थी उलर मिस्वान आज तैसंग के लिए जो खाना बनाती है वो बिलकुल भी अच्छा नहीं था वो बहुत बू लगी हुई थी और जल्दी जल्दी एजनसी में आकर उसके ले कुछ सामान समेट रहा होता है और उसके बाद कहता है कि उसकी कंट्री साइट में शूटिंग है उसे जो चीज़ें चाहिए मैं उससा पूरी करूंगा लेकिन वो बिचारा बहुत भोला बाला था और आज त चतर्डी कर था रहा था लेकिन उसके प्र्फन हमें इड़कर एस सिघ्रवा नियुट ही कर Nahes सब रहा है और अगverse गुटिंग कर रहा हैँ और एसी बाता का रहा है हुथ सामें I.KANG उखान की वाइरल हुई थी और वो देखते हैं उसके फेस पर एक सर्प्राइजिंग्ली अजीब सी स्माइल थी ऐसा लगता है कि जैसे वो उखान को कहीं न कहीं लाइक करने लगा है अब एक तरफ तो मिस्टर कंग की इंसल्ट तैसंग के हाथों होती रहती थी दूसरी से ना तो ज़्यादा आहिस्ता और ना ही ज़्यादा तेजी से दरवाजा बंग किया जाता है इन बचारे मैनेजर की हर टाइम पर वाठ ही रहती थी कोई नगोई सूपरस्टार इन को किसी ना किसी बहाने से डांडता ही रहता था उधर श्यूटिंग वाले सेट पर एक द काबो हो जाता है किसी के सामने शो भी नहीं करा सकता था कि वो घुस्से में तो जाता है और जंग को गले लगा लेता है और उसके कान में कहता है कि क्या तुम्हारी कोई लास्ट विश है तो मुझे बता दो और फिर बस उसके बाद सीधी कॉल जाती है मिस्टर कंग को जो कि उस वकत आउट अफ स्टेशन थे और अपनी एक मीटिंग में बिजी लेगिन वहां पर भी उसे टेंशन मिल ही जाती है अब कंग क्या करता है उसकी एकी फ्रेंड थी एजनसी में सबस्द्धा क्लोज और वो थी ओहान वो उसी को कॉल करता वाली हर प्रॉडक्ट को उठा लेते हैं और इसके साथ साथ ओहान उसके और वी शॉपिंग करती है कुछ चॉकलेट्स और स्नैक्स जो कि तैसंग के फेवरिट थे और उसके बाद हमें दिखाते हैं कि रात के टाइम पर वो लोग उसी जगा पर पहुंच जाते हैं जहां शूट चल रहा था तैसंग देखता हैं तो कुछ वैंज भी आई हुई थी और एक गाड़ी से ओहान निकलती है और उसके बाद वो लोग वहां पर स्टॉल्स लगा देते हैं हर तरफ तैसंग की ही शकल दिखाई दे रही थी और उसकी प्रॉडक्ट सब में वो लोग डिस पर एक स्माइल आ जाती है और पिर जब तैसंग का शूट चलता है तो आज उसका शूट एक ऐसे लड़के के साथ था जो कि एक न्यू स्टार था वो लड़का शूट के बीच बार बार गलती कर रहा था और रीटेक कराता था लेकिन तैसंग का मूड इतना अच्छा हो ग पचा से वह अपने फैंस के लिए एक वीडियो पेगांबी रिकॉर्ड करता है और पर तलाश करने निकल जाता है उसे पता चलता है कि वह कौफी ट्रक में है तो भी वहीं पर उसी के साथ जाकर खड़ा हो जाता है वह फ्री में काफी बांट रहे थे और वहां पर कोई आक पर एक बुड़ा सा कपला जाता है और वो उनको भी वाम्टी बना कर देता है लेकिन वो लोग जैसे ही जा रहे थे तो अंकल की तब्यत खराब हो जाती है और कुलाप्स कर जाते हैं यह देखकर तरसंग बहुत डर गया था लेकिन इतने में जंग वहां पहुंच जाता है वो पहले भी एंबुलनस का ड्राइवर रहा था इसलिए उसे फर्स डेड आती थी वो उनको रेस्क्यू करता है उन्हें सी पी आर देता है जिसके बाद उनकल की जान बच जाती है उस वकत तक जब तक वहां पर एंबुलनस नहीं पहुंच जाती वो एक दफ़ा सेफ हो ग तक तक ने कहीं तैसंग का एक दफ़ा दिल जीत दिया था अब नेक्स्ट मॉनिंग मिस्टर कंग वापिस आ जाता है और वो आते ही कॉल करता है और तैसंग से कहने लगता है कि मैं आप आपके लिए एक नया मैनेजर तलाश कर दूँगा जैसा आप चाहेंगे बिलकुल व कोई गिफ्ट मिला था और वो भी बहुत सुईट अधर ओहान आज अपने आफिस के बार एक कैफे पर बैठी हुई थी और यहीं पर ही मिस्टर डो उसे देख लेता है जो से देखते ही कॉल मिलाता है और उसे हाई बोलता है लेकि उसकी कॉल उठाने से पहले ओहान डर वाली यह सुनकर मिस्टर डो भी कहते हैं कि तुम्हारी लाइफ और तुम्हारी फील्ड काफी मुश्किल है अब उसके बाद मिस्टर डो ऑफिस में आते हैं तो कुछ गल्स गौसिप कर रही थी और वो यहीं थी कि तैसंग और ओहान क्या डेट करते हैं एक दूसरे को ओह परी तैसंग नहीं ओहान को मौका दिया था कि वह अपना फेस उनको दिखाए बगएर वहाँ से निकल सके क्योंकि तैसंग ने बाकी सब को डिस्ट्रेक्ट कर लिया था ओहान अच्छे से जानती थी कि तैसंग इतना भी बुरा नहीं इतने में मिस्टर डो उसके पास आता कि मैं तुमें किसी अच्छे लॉयर से भी इंट्रोड्यूस करा सकता हूँ और उसका इशारा अपनी तरफ था यह देखते हुए तैसंग बहुत जैलस होता है ओहान के साथ खड़ा हो जाता है उसे यासे पकड़ता है कि जैसे वह उसका बहुत पुराना फ्रेंड हो और व उसमें वो 44th बैस से था लेकिन Mr. डू की और ओहान की इतनी कुर्बते तैसंग को बहुत डिस्टर्ब कर रही थी और वो सारा घुसा अपने ट्रेड्मिल पर ही निकालता है जबकि उदर ओहान बहुत मज़े से बैठी हुई थी लेकिन एचानक से उसे ख्यान आता है और व कि तीन कोलीक्स और उनके साथ-साथ-जंग भी मिल गया था उन्हें टीम अप कर लिया था और यह वो लोगते जिन्हें लगता था कि टेहसंग और और ओहान सीक्रेट्ली डेट कर रहे था रहे था कि तैसंग आचकल शूटिंग पर बहुत ज्यादा बिजी रहता था आज उसकी आँक भी लग गई थी लेकिन उसके पास ही जंग अपनी एक फोन कॉल सुनता है जिस पर उसे पता चल जाता है कि यह उहान से बात कर रहा है और उहान भी आज शूट पर आ रही है यह सुनते हैं उसके फेस पर स्माइल आ जाती है अब वहान भी शूट पर आई हुई और वहीं परी तैसंग भी रेड़ी होकर अपनी गाड़ी से निकलता है और आज वो एक्स्ट्रीमली हैंडसम लग रहा था अपनी शूट की लुक के लिए और जब सारे लोग उसे देखते हैं तो बस देखते ही रह जाते हैं लेकिन उसकी नदरें सिर्फ वो सरफ ओहान की देखकर इंप्रेस होगी वो अपने ही कामों में बिजी नदर आती है यह देख देखकर तैसंग को काफी गुस्सा आता है सारी दुनिया जैसे उसकी दिवानी थी लेकिन उसकी ददरें सिर्फ ओहान को ही तलाश करती थी और तो फाइटिंग वाले सीन में भी वह बहुत ए प्रेश दिया है और बोलती है यह अपने बात से मुकर मत जाना अब वहान सीदी जाती है मिस्टर डू के आफिस में उसने उनसे कुछ इंपर्टेंट बात डिसकस करनी थी लीगल इशू को लेकर लेकर लेकिन उनसे साथ में सौरी भी करती है कि आप तो कभी ओवर टाइम करते थे लेकिन डू ऑवर टाइम ही सही उसको समय देने के लिए तैयार था वो उससे अपना मैटर डिसकस करती है लेकिन यहां पर डू को देखकर साफ पता चलता है कि वह ओहान को कितना लाइक करता है उधर दाहे के पास कंग आता है और वो उसका बहुत बहुत ठैक्स कर हो जाता है औल्दो वो शूट पर तो समाइल करता था लेकिन मन ही मन घुसा हो रहा था कि वहान ने मरी बात को सीरियस ले लिया मैं तो घुस्से में बोला था कि यहां ना आना जबके आजकर दो नए स्कैंडल ब्रेक हुए वे थे तैसंग के खिलाफ और वो यह थे नंबर कि कहीं रियूमर साची तो नहीं है और पिर जाता है और बार बार अपने सर पर शेंपू लगाने लगता है अब एक दफ़ वो जंग से भी पूछता है लेकिन जंग कहता है कि हाँ स्मेल तो आ रही है लेकिन नए शेंपू की बहुत अच्छी है उतर इनी स्कैंडल को उसक अपनी उनिवस्टी में जाना था वहाँ पर वो देखती थो जगा जगा पोस्टर्स लगे हुए थे तैसंग के यहां पर उसने एक लेक्ट्चर देना था वो लेक्चर देने के बाद वो अपनी प्रोफेसर में रहता है उसके सामने वारे अपार्टमेंट में कोई नया आदमी शिफ्ट हुआ है और वो कोई और नहीं बलके मिस्टर डू ही है और वो अपने निबर को केक देने के लिए था लेकिन उसने एक्सपेक्ट नहीं किया था कि यह निबर तैसंग निकलेगा उदर ओहान को द उसके खिलाफ ट्यूमर्स भलाने लगी थी और उसे नफरत भी करने लगी थी वो टीचर बताती है कि एक दफ़ा तैसंग मेरे पास आया था और कहता है कि इसी फोटो शूट की वजह से ओहान बहुत परेशान है इसलिए प्लीज इस फोटो शूट को रिमूव कर दिया जा उसका टी और सोचने लगकी एक प्लीन करें कि एक पीकर करें तो इसको क्या मतलब है तो तो इस इस से प्रॉट करते हैं और लाफ शुका यह को जो इसकी और को can note करती है कि बहुत अच्छी fragrance आ रही है इसलिए इस tension को सर से निकालो और अपने काम पर focus करो ओहान की बस इतनी सी बात ही तैसंग का mood ठीक कर देती है इतने में USA की एक magazine की तरफ से तैसंग को कुछ questions आते हैं लेकिन उसके पास समय नहीं था इनका answer देने के लिए वो basic questions से तो वो कहते हैं कि ओहान को काओ में इतरफ से फिल कर दे वो इन सब के answer जानती होगी लेकिन ओहान थोड़े देर बाद उसके पास आ जाती है और जो तीन questions उसे पता नहीं चल रहे थे कि इनके answer क्या होंगा उनसे पूछने लगती है लेकिन तैसंग को ठकावट की वज़ा से उसके बहुत ज़दा नीदा रही थी वो बस नीदी नीद में कुछ बोले जा रहा था वो उससे पूछती है कि तुम्हारी लाइफ में सबसे important पल कौन से थे और तीन मॉमेंट्स का नाम लेती है कि बताओ इन मेंसे मैं कौन सा लिखूँ तो आगे से तैसंग कह देता है कि क्या मज़े की बात ये नहीं है कि इन तीनों के तीनों मॉमेंट्स में तुम मेरे साथ थी मेरे हर स्पेशल मॉमेंट्स पर तुम मेरे साथ होती हो ये सुनकर एक दफ़ा ओहान हैरान रह जाती है वो नीन में सची बोल गया था और फिर वो उसके शोल्डर पर सर रखता है और उससे कहता है कि प्लीज यहां से कहीं मत जाना अब पता नहीं वो उसके शोल्डर की बात करा था या फिर अपनी लाइफ की यह सुनते ही ओहान का हार्ट फ्लटर करने लगता है और वो जल्दी में वहां से निकल जाती है जबके मिस्टर दो अज आफिस में आते हैं और ओहान को तलाश करते हैं उसके पास आकर कहने लगते हैं कि तुम्हें पता हैं मैं एक नए अपार्टमेंट में शिफ्ट हुआ हूँ वहां पर तैसंग ही मेरा हमसाया है और ओहान आगे से कहने लगती है कि आपने फिर से तैसंग का नाम ने लिया मेरा मूड खराब कर दिया पता नहीं दिन कैसा बीतेगा यह सुनते ही दो को तसली हो जाती है कि यह देट नहीं करें कपल्स नहीं है अब मिस्टर दो ओहान से कहता है कि अगर मैं हाउस वार्मिंग पार्टी दू तो मैं तुम्हें को लीग्स को बिलाओं तो क्या तुम आओगी वो कहता है यहां आफकोर्स आउंगी जबके दूसरी दरफ तैसंग को दिखाते हैं उसे जंग की फिक्र हो रही थी उसका तो काम ज्यादा था ही सही लेकिन उचाता था कि कल जंग थोड़ा सा रेस्ट ले ले और उसे कहता है कि तुम लेट काम पर आना यह सुनते ही जंग का दिल मेल्ट हो जाता है वो समझ गया था कि तैसंग हमेशा लोगों के लिए केर वाली फिलिंग्स रखता है लेकिन वस उसे एक्सप्रेस नहीं करना आता उधर ओहान आज बार में गई हुई थी और वहां पर कोई उसे देख लेता है बातें करते हुए और वो यही कह रही थी कि आज तक कोई भी मेरा हार्ट फ्लटर करने में कामयाब नहीं हुआ तो उससे कहने लगता है आकर कि अगर किसी की बात से तुम बलश करी हो या पिर तुम्हें किसी का बार बार ख्याल आया हूँ तो वही है जो तुम्हारे दिल में जगा बना चुका है और एक्शली तैसंग का भी कुछ ऐसा ही हाल था उसने अपने स्क्रिप्ट में एक लाइन पड़ी थी और यही लाइन थी जो उसने मिस्टर डो के नाम और यही वो लाइन थी जो उसने मिस्टर डो के मूँ से भी सुनी थी उसके और उहान के बारे में कि हम साथ हैं और साथ रहेंगे वो तो यह काम के लिहाद से कह रहा था लेकिन इसी वज़ा से तैसंग को पूरी रात नीन नहीं आती कि क्या यह उहान पर नज़र रखे हुएं क्या ही दोनों डेट तो नहीं कर रहें और आप बहाने बहाने से उहान से बात करने की कोशिश करता है अपने एक स्कैंडल का उसे लिंक भी भेज़ता है कि कही से हैंडल करो उसे लगता था कि वो वापस उसे कांटेक्ट करेगी लेकिन वो कोई रिप्लाइ नहीं देती और बस उसके मैसेज का इंतजार करते करते बिचारे का मूट खराब रहता है और जंग हर छुड़ शूटी बात को नोटिस कर रहा था अब थोड़े देर बाद फाइनली वो उसे काल कर तो लेती है लेकिन सिर्फ फैक्ट्स पर और बिजनस रिलिटिडी बात करती है और उसके बाद काल कार्ट देती है तैसंग बहुत हरान होता है कि किसी कैसे हिम्मत हुई मेरे मूप पर काल कार्ट ने की अब नेक्स टे हमें शूट का सीन दिखाते है वहाँ पर एक एक्टर था जो किया नहीं रहा था और उसी को लेकर डारेक्टर बहुत परिशान था यहाँ पर यॉंग मौके को देखकर चौका लगा देती है और कहती है कि इस रोल के लिए हमाना सीडियोक बिल्कुल परफेक्ट रहेगा और अब सीडियोक को भी अपना फर्स्ट रोल मिल चुका था और वो भी तैसंग वाले ड्रामे में अब उनके ड्रामे की फर्स्ट टू एपिसोड रिलीज होने वाली थी और इसी को लेकर वो लोग एक प्रोमोशनल इवेंट पर भी जाते हैं वहाँ बर ओहान भी गई हुई थी इंटर्व्यू देखने के लिए यहाँ पर तैसंग से पूचा जाता है आपकी आइडियल गर्ल कौन है जिसे आपडेट करना चाहोगे और वो कहने लगता है कि ऐसी लड़की जिसके साथ मैं एक दम कमफर्टेबल हूँ उसके और मेरे बीच बिल्कुल परफेक्ट अंडरस्टेंडिंग हो और मैं उसे हमेशा टीज भी कर सकता हूँ मैं एक क्लोज लड़की को ही चूज करूँगा यह सुनते ही सारे कोलीक्स को लगता है कि वो ओहान की बात कर रहा है लेकिन ओहान ने इस बात पर कोई तवज्जो नहीं दी थी और ना ही उसके एक्स्प्रेशन बदले थे जबकि उधर मिस्टर डो को बहुत बदला बदला जब उसकी असिस्टेंट देखती है तो उसे पूछने लगती है कि यह सब मिस्टो की वज़ा से है आप उसे लाइक तो नहीं करने लगे और मिस्टर डो आगे से कनफेस करी लेते हैं कहते हैं आई थिंग ऐसा ही है क्योंकि लाइफ में फर्स टाइम था कि वो पार्टी थ्रो कर रहे थे और सिर्फ और सिर्फ इस लिए कि ओहान उसके घर पर आईगी उधर तैसंग को एकदम याद आता है जब वो उस क्वेशनेर के आंसस देखता है उसे याद आने लगता है कि उसने ओहान को कहा था कि मेरे पास ही रहना कहीं दूर ना जाना और ये भी बोलाता कि मेरे हर स्पेशल मॉमेंट पर तुम मेरे साथ हो ये सोचकर वो शर्माने लगता है कि मैं कैसे बोल सकता हूँ और तो वो ओहान की घर जाकर डीपी भी देखने लगता और पर खुद से ही क्वेस्चन करता है कि मैं इतना क्रेजी क्यों होता जा रहा हूँ क्यों इसके लिए हर समय क्यूरियस रहता हूँ वैल अब तैसंग की फर्स्ट एपिसोड रिलीज हो रही थी और आज सारी लोग इकटे बैठकर उसकर ड्रामा देखने के लिए आते हैं लेकिन यहां पर सर्प्राइजिंग ली तैसंग भी आ जाता है तैसंग आज से पहले कभी भी टीम के साथ मिलकर ड्रामा नहीं देखा करता था लेकिन आज वो इसलिए कर रहा था ऐसा क्योंकि वो ओहान के एक्स्प्रेशन्स देखना चाता था अपने एक्टिंग को लेकर वो क्या बोलती है यहां पर उसने बहुत अच्छे सीन्स किये थे लेकिन ओहान के फिस पर कोई भी एक्स्प्रेशन्स नहीं बदलते वो चाता था किसका रियक्शन देखे वो जहां हैंडसम लग रहा था वो उसकी आँखों में अपने लिए एड्मारेशन देखना चाता था लेकिन ऐसा कुछ भी वो नहीं देख पाता इसलिए सैड हो जाता है बाद में जाकर पूछता है कि तुम्हें मेरी एक्टिंग कैसे लगी तो वो आगे से कहने लगते कि हर कोई तुम्हाई तारीफ कर रहा है लेकिन उसका मन था कि वो ओहान के मूँ से सुने और पर यहीं पर यहमें पास्ट का सीन दिखाते है एक्शलि ओहान ने जब नया नया काम स्टार्ट किया था तब उसे लगता था कि जैसे तैसंग उसके लिए फीलिंग्स रखता है वो भी उसके लिए फीलिंग्स रखने लगी थी उसे लगता था कि मैं उसकी लाइफ में स्पेशल हूँ तब ही तो वो मुझे इतना टीस करता है लेकिन इतने में उसका एक एक्ट्रिस के साथ स्कैंडल ब्रेक हुआ था वो उसे फोन करके कनफर्म करती है और पूछती है कि क्या तुम इसे डेट कर रहे हूँ तो वागे से कहता है कि हाँ मैं है जिन को डेट कर रहा हूँ यह सुनते ही उसे लगने लगता है कि इसका मतलब है मैं इसकी लाइफ में जर्ण भी इंपॉर्टन नहीं और जो यह बोलता है कि मैं उसी लड़की को डेट करूंगा जिसे मैं टीस कर सकता हूँ जिसे मैं क्लोज हूँ यह सब बिल्कुल गलत है और वो बिचारी बहुत रोती है और हाट ड्रोकन हो जाती है अब बस तब के बाद से उसने फैसला किया था कि वो कभी भी उसके लिए फॉल नहीं करेगी वेल अब नेक्स्ट डे तैसंग अपना ओफ लेता है क्योंकि उसने एक जरूरी काम से जाना था और आफिस में फिर से गोसिप स्टार्ट हो जाती है क्योंकि इत्तवाक से आज ओहान ने भी अपना डे ओफ लिया था वो सोचते हैं कि कहीं ये सीक्रिटली डेट तो नहीं करने गए अब तैसंग जाता है कबर पर और वो थी उसके एक फ्रेंड की और वो उससे बाते करने लगता है लगता था बातों से कि वो उस फ्रेंड से बहुत close है और वो उसे अपने बन की ये बात भी कही देता है कि आज कल मुझे लगता है कि मैं किसी को like करने लगा हूँ लेकिन ये secret मैं सरफ तुम्हें ही बता रहा हूँ इतने में पीछे से ओहान भी वहीं पर आ जाती है एक्शली ये उन दोनों के common friend की grave थी और ओहान ने सुन लिया था कि ये किसी secret की बात कर रहा है तो ओहान उसे कहने लगती है कि अगर secret बताना ही है तो इसे नहीं पहले मुझे बताओ क्योंके बाद में मुझे tension पढ़ती और तुम्हारा गंद मुझे साफ करना पड़ता है एक्शली आज उनके इस friend की birth रे थी और इसलिए वो दोनों उसकी grave पर फूल चड़ाने के लिए आये थे जबकि उधर सीड योग को अबना पहला रोल मिल चुका था और उसका first scene shoot हो जाता है अब जब लोगों ने उसे सक्रीन पर देखा था तो बहुत पसंद किया था और सब को लगता था कि ये बड़ा होकर सूपरस्टार ही बनेगा उधर तैसंग अपने पास हमेशा एक फोटो रखता था और वो थी उसके अफ्रीका जाने की अब तैसंग नोटिस करता है कि वो हम से सारे लोग ही बहुत फ्री होते थे वो सबसे इतनी friendly थी कि कोई भी आता था उसके कंदे पर हाथ रख ले रहा था लेकिन तैसंग मन ही मन में उसे अपनी woman बना चुका था तो उसे ये सब देखकर बहुत जलिसी फील होती है बहुत खुश हो रही होती है जबके तैसंग वो तो जंग सही मशवरे लेना स्टार्ट कर देता है पूछता है कि तुमने अपनी girlfriend को कैसे propose किया था और जंग बताने लगता है कि मैं इतना sweet और इतना cute हूँ कि उसने खुद ही मुझे propose किया था यह सुनकर तो तैसंग हैरान रह जाता है कि मुझे में किस चीज की कमी है अगर जंग को कोई लड़की propose कर सकती है तो और पर इसके बाद हमें एक shocking scene दिखाते हैं वो शेफ जो के तैसंग के घर पर उसके लिए खाना बनाने और उसके घर के काम करने के लिए आया करती थी वो हज हमें किसी और ही get up में दिखाई देती है ऐसा लगता था कि वो बहुत rich है और एक बहुत बड़ी shop में वो एक limited edition watch करीदने के लिए जाती है और उसी शॉप में सी वो भी बैठी हुई थी और वो से देख लेती है मिस वान का ये हुलिया हमें बहुत अजीब लगता है क्योंकि अगर वो इतनी rich है तो हाउसकेपिंग का काम क्यूं कर रही है उधर तैसंग ने सोचा था कि उसने उहान का दिल जीत करी रहना है वो इंटरनेट से बहुत सारे मश्वरे लेता है कि किस तरह से किसी लड़की को पटाया जाता है उसके दिल में जगा बनाई जाती है और यहां पर जो टिप्स थी उन्हें ही वो फॉलो करने लगता है उसमें सबसे आगे तो यही थी कि लड़की के लेसिस को बन किया जा इससे उसके दिल तक पहुँचा जा सकता है एक दिन वो लेसिस वाले शूस पहन कराती है तो वो जंक से कहकर उसके लेसिस खुलवा देता है और पिर उसके बाद अपने चार्म्स के साथ एक हीरो की तरह चलता हुआ आगे बढ़ता है और उसके लेसिस बंद करने के लिए जुकता है लेकिन वो तुरांत ही उसे पीछे धर्का दे देती है और कहती है मैं सब समझती हूं तुम्हारी चालों को तुम मेरे दोनों लेसिस को आपस में बांदोगे ताके मैं गिर जाओं चलते हुए ये प्रैंक्स मुझ पर नहीं चलेंगे वो एक दिन उसे कौफी बिजा कर देता है लेकिन हो कहती है कि इसमें जरूर तुमने कुछ मिल तुमन रहे हो या फिर मुझे फिर से टीज करना चाहते हो अब बिजारे तैसंग के सारे प्लैंजी फेल हो गए थे और जंग भी उसके साथ साथ बहुत मायूस हो जाता है और दूसी तरफ हमें एक और कपल को दिखाते है एक्सलिव अभी कपल तो नहीं बने लेकिन यहां में उसे प्यार करने लगी थी उदर सीडियोग को दिखाते हैं उसके पहले ही सेंस बहुत हिट गए थे और यहीं पर ही बहुत से लोग उसे पहचानने लगते हैं यहां पर कुछ आंटी बैटी हुए थी जो से अपने साथ एक पैग उफर करती है वह इतना पॉलाइट था स्केंडल काफी था उसकी फोटोस किसी ने बना ली थी और यह वाइरल भी हो जाती हैं और ओहान और उसकी टीम के लिए एक नई टेंशन पढ़ गई थी लेकिन ओहान ने से से टीवी फुटिज के जरीए इस सारा कुछ कुछ क्लियर कर दिया था कि किसी ने उसे जबरदस् चीजें बिलकुल भी नहीं पसंद उसको किसी ने अपॉलोजी भीजी थी एक गलत स्केंडल आने पर अब यह सुनते ही तैसंग का दिल तूट जाता है वो अपना लेटरी चुपा लेता है जबके कंग आज ओहान के कंदे पर दुबारा से हाथ रखने वाला था लेकिन उस सारी कुकिंग खुद करता है एक्शली वो तो ओहान के आने के लिए एक्साइटिड था लेकिन उसे ना आया देखकर वो काफी निराश हो जाता है जबके दुसी तरफ तैसंग को भी जंग के तुरू ये बात पता चल जाती और तैसंग को बहुत खुस्ता आता है किसका न इंडियन उसे एक आईडिया आही जाता है उसके पास एक एर प्यूरिफायर आया था निया वो सोचता है कि क्यूने यही जाकर उसे गिफ्ट में दे दूँ और खुद उस पार्टी का हिस्सा बन जाओं तो वो यही करता है बिन मुलाया महमान बनकर एक गिफ्ट देता है और वही पर ही पहुंच जाता है। लेकिन ओहान तो वहाँ आई ही नहीं थी। थोड़ी देर बाद दर्वाजे पर कोई आता है और वह ओहान ही थी। और दर्वाजा किसने खोला था। वह था तैसंग जिसे देखकर वह शौक्ट रह जाती है। अब वहाँ पर वह लोग गेम खेलने लगते हैं और यहाँ पर मिस्टर डू और तैसंग इन दोनों के बीच काफी गर्मा गर्मी भी हो जाती है। जब गेम के बीच ही वो लोग एक दूसरे को बेस्ट बैचलर केंड़डेट साबित करने के लिए अपनी इक्वालिटीज गिनवाने लगते हैं यह देखकर सारे लोग बोरिंग हो गए थे। अब इन दी एंड मिस्टर डू ओहान के पास आते हैं जब वो अकेली खड़ी हुई थी और उसे बताते हैं कि मुझे पार्टी इस बिल्कुल नहीं पसंद मैंने फर्स्ट टाइम थ्रो की हैं किसी ऐसे शखस को घर पर बुलाने के लिए जिसे मैं बहुत लाइक करता हूँ अब उहान को ये समझने में देरी नहीं होती कि टीम में से कोई और नहीं बलके ये मैं ही उन्जी से मिस्टर डू लाइक करते हैं अब उसे कहा देते हैं कि तुम सोच समझ कर जवाब दे रहा हैं अब यही बात उहान जाकर अपनी फ्रेंड्स से भी शेयर करती हैं लेकिन उसे अभी तक confusion थी उसे समझ नहीं आ रही थी कियो मिस्टर डू के लिए कोई feelings रखती भी है के नहीं दूसी तरफ तैसंग आज कांग के साथ मिलकर खाना खा रहा था और वो उसे सच सच बता देता है कि मुझे लगता है मैं किसी के लिए fall कर चुका हूँ और कांग तो उसे समझ नहीं आ रही थी कि वो क्या करें वो पीछे नहीं रहना चाता था किसी कीमत पर वो अपनी woman को हार नहीं सकता था अब उहान भी उसके घर पर उसे एक script देने के लिए आती है और वो तुरांथ ही उसे कह देता है कि पता है उहान मैं तुमें बहुत अर्से से like करता और उहान ये सुनते हुए चीखे मारती हुए वहां से भाग जाती है अब तैसंग को समझ नहीं आ रही थी कि यह कैसा response था इतने में दुबारा से कोई दर्वाजे पर आता है वो दर्वाजा खोलता है तो वो कोई और नहीं बलके सी वो थी और फिर इसके साथ ही हम एक फ् मुवीज भी देखा करता था और बस देखते देखते रोता रहता था वहीं पर ही ओहां से उसकी पहली मुलकात हुई थी जो किसी तरह की इमोशनल मुवी देखकर रो रही थी वो उसके पास जाता है कि क्या यह तुम्हारे दिल को बहुत टच करी लेकिन वो कहती है नहीं म हमेशा अपने कैरियर पर ही फोकस रखती थी और उसे टाइम नहीं देख पाती थी यवन कि जब उसके डैड की डेथ हुई थी उस समय वो हाई स्कूल में था उसने मौम को कॉल की थी लेकिन वो अपने एक एवार्ड शो में बिजी होने की वज़ा से इस इंपॉर्टेंट टूटा था अपने डैड की डेथ के बाद के उसने फैसला किया था कि वो अपनी मम्मी से भी बड़ा सूपरस्टार बान के दिखाएगा उधर ओहान को दिखाते हैं वो भी पुरानी यादों में खोई हुई थी एक्शली उसकी पहली मुलाकात यूनिवरस्टी में ही तैस को बहुत लाइक करती थी लेकिन कभी भी उसे बता नहीं पाई थी क्योंकि वो गल्स में सबस्दा पॉपुलर था और वैसे भी उन दोनों की फोटो शूट की वजह से लोग ओहान को बुली करते थे और उसे नफरत करने लगी थी गर्ल्स और पर उसके बाद वोस्तिकी ए अफिस में जाती है तो वहां पर उसकी मुलकात मिस्टर डू से होती है मिस्टर डू से कहता है कि मैं तुमारे जवाब का इंतजार करूंगा मुझे जल्दी कोई नहीं है लेकिन इतना बता दू तुमारा जो भी आंसर होगा इसे हमारी फ्रेंडशिप पर कोई फर्क नहीं की चली गई है इतनी चीखे मारी कि जैसे मैं कोई होरर मुवी का करेक्टर हूं आजो हान यॉंग के साथ बैटी हुई थी और यॉंग पर प्रेमन की बात कर देती है वो पहले एक्चली तैसंग की बॉडिगार्ड हुआ करती थी और यहीं पर इसने पहली दफ़र डाहे को मैं जलवाया था वो कहने लगती है कि कंग हमारी एजनसी का सबसे कैपबल मैनेजर है और मैं तो कब से लाइक करती हूं लेकिन मन की बात उसे कहने ही पाती कि कहीं वो मुझे इंकार ना कर दे अपर उसके बाद एक और सीन हमें दिखाते हैं शूटिंग पर यूना का एक न और इंदियन जब वो दोनों सेन में किस करते हैं तो उसके बाद तो सब कुछ बदल के ही रह जाता है वो जो एक डूसे से नफ्रत करते थे उनको ऐसे लगता है कि जैसे इस किसके बाद सारा कुछ बदल गया है उनके हार्ट्स फलटर करने लगते हैं और बड़ी मुझिल स उसने उहान को प्रुपोस किया था तर उसके बाद उसका एक रोमेंटिक सीन आया था वो सोचता है कि अगर उहान ने यह देख लिया तो बिचारी कहीं हर्ट ही ना हो जाए कहीं मुझे इंकार न कर दे लेकिन उहान ने वसी नहीं देखा था उसके बाद जब वो उसे नजर आती है तो वो उसे explanation देने लगता है और कहता है कि ये सब मेरा profession है अब उहान जब वहाँ से जाने लगती है बिना कोई जवाब दिये तो तैसंग उसके पीछे पीछे जाता है लेकिन आज उसे वहाँ पर हाजिन दिख जाती है हाजिन वही लड़की थी जो कि उसकी एक्स गर्फरेंड थी उसे बात करने लगती है और उसे देखकर हान बहुत बुरा सा मूँ बना कर वहाँ से निकल जाती है और वही लमा था कि जब तैसंग को समझा जाती है उसके expression से कि ये मुझे क्यों avoid कर रही है मेरा problem तो और कोई भी नहीं था बलके ये हाजिन ही थी मैं उसके साथ जब भी प्रैंक्स करता था उसे गलत काफी देता था या उसके शू अपस में टाइ कर दिया करता था इस सबसे वो बादर नहीं हुई बलके इसी लड़की की वज़ा से हुई है अब वो जंग को सारा कुछ एक्स्प्लेइन करता है और कहने लगता है कि एक्शली हाजिन और मैं दोनों को स्टार्स थे इकटे डिनर कर रहे थे हमारी फोटो वाइरल हो गई और उस वकत हाजिन पर मेरे एक ओपोनेंट स्टार रिन का क्रश था और इसी गुस्से में आकर मैंने ये बोल दिया कि हाँ मैं और हाजिन डेट कर रहे हैं ये उफिशल चला गया थोड़े दिनों बात हुई सब कुछ खतम हो गया लेकिन रियल में हमने कभी डेट नहीं की थी वही दिन था और पिर आज का दिन है वहान मेरे साथ हमेशा बदली-बदली रहती है अब मैं उसे कैसे एक्स्प्रेइन करूँ कि मैंने हाजिन को कभी डेट नहीं किया था अब तैसंग घर पर बहुत सैड बैटा हुआ था वहान अपने कामें बिजी होने की वज़े से उसकी कॉल्स भी नहीं उठा रही थी जबके वहीं पर ही उसकी शेफ आती है और वाच खाना बनाते हुए उसमें नमक बहुत तेज कर देती है वो पहले भी इस तरह की हरकतें किया करती थी और बहाना ये लगा देती थी तो रासते मैं उसकी सेर्यों पर मुलाकात मिस्टर डू से होती है वो बहाणे बहाने से ओहान का पूछने लगता है क्योंकि वाज ऑफिस भी गया था तो डू भी उसे कह देता है כי क्यों ना तुम ओहान को ही कॉल करके पूछ लो लेकिन उसे तो लगता था वो मेरी कॉल नहीं उठाएगी और इसलिए वो जूट बोल देता है कि मेरे फोन की बैटरी बहुत लो है इसलिए मुझे कॉल नहीं कर सकता इतने में मिस्टर डू को उहान की कॉल आती है और वो दोनों आज डिनर पर मिलने की बात कर रहे थे क्योंकि उहान उसे एक जवाब देना चाती थी यह देखकर तैसंग को बहुत गुस्सा आता है और वो गुस्से में वहाँ से निकल जाता है जबकि दूसी तरफ एक लव ट्राइंगल जनम लेने लगती है यहां को सी डियोग बहुत लाइक करने लगता है क्योंकि उसकी मैनेजर थी हमेशा उससे क्लोज रहती थी वो मानी मनमस के लिए फीलिंग्स डिवेलप कर रहा था जबकि यहां वो तो कंग को लाइक कर दी थी उदर उहां को आज समझ आ जाती है अपनी फीलिंग्स के बारे में जब वो तैसंग का रोमेंटिक सीन देखती है तो उसे समझ आने लगती है कि वो तो तैसंग को लाइक करती है और आज भी उसे मूब वान नहीं कर पाई इसलिए वो फैसला करती है कि सारा कुछ क्लियर कर देगी एक जगा पर तैसंग ने उसे मिलने के लिए भी बुलाया था वो उसे जवाब लेना चाहता था उहां वहां पर आने लगती है उसे सारी बातें बताने के लिए लेकिन उन दोनों का आमना सामना ही नहीं हो पाता और तैसंग को फैन्स गेर लेते हैं और तैसंग को लगने लगता है कि जैसे ओहान यहां पर उसे मिलने के लिए ही नहीं आई जबके ओहान बिचारी का अपना मन तूट जाता है क्योंकि इतनी girl's उसकी fan थी उसे लगता है कि वो उसके काबल ही नहीं है और इतने में Orhan ने Kang को कॉल कर दी थी और Kang वहाँ पर आकर उसे girl's से बचा कर ले जाता है लेकिन Taisang दुकी था कि Orhan तो वहाँ पर आई नहीं और मेरा तो हाथ भी ठाक गया है लोगों के साथ फोटोग्राफ और आटोग्राफ देते देते और नहीं दूसी तरफ वो छोटा सा क्यूट सा कपल यूना और जून्यू का वो दोनों आपस में डेटिंग स्टार्ट कर देते हैं क्योंकि उनके गिसिंग सीन के बाद से उन्हें लगा था भुहान, मिस्टर डू से दिनर पर मिलने जाती है, वो से एपनी फीलिंग्स बिलकुल क कलियर कर देती है, और कहती है कि मैं आपके लिए फीलिंग्स नहीं रखती, दू भी जान जाता है कि यो तैसंग की वज़़ती है, लेकिन उस से कहता है कि हमारा प्रोफेशनल रिलेशन और फ्रेंडशिप का बिल्कुल पहले जैसा ही रहेगा मुदर तैसंग ने भी अपने परसनल थेटर में उसे एक मुवी देखने के दिर टिकेट भीजा था लेकिन उहान वहाँ पर नहीं आती, वो बिचारा मुवी देखकर था खार कर वापस चला जाता है जैसे ही घर पहुंचता है, तो उसके घर पर कोई आया था, वो कोई और नहीं बलके उहान ही थी वो उस पर घुसा करती है, कि तुम्हारे पास क्या बहुत ज़्यादा पैसे है, पुरा थेटर क्यों बुक कराते हूँ, क्या दो टिकेट्स नहीं ले सकते थे वो बोलता है कि मैं सिंसेर हूँ, मैं सच में तुम से बहुत प्यार करता हूँ और उहान उससे कहती है कि कितना, तो वो उल्टी सीदी बातें करने लगता है, कि इतना कि मैं पिज़ा के साथ पाइनापल को मिक्स करके भी खा सकता हूँ वो सोचता है कि मैंने सिर्फ कहने के लिए कितनी सारी बातें बोली थी, एक रुमेंटिक हीरो, लेकिन इस वकत में जुबान काम ही नहीं कर रही और उहान ये सुनते ही उसकी सिंसेर फिलिंग्स को जान जाती और पिर उसके बाद उसके किस कर लेती है और वो भी उसके किस करता है, फाइनल ही वो दोनों एक कपल बन चुके थे देखिने इतने में उनके गर पर जंग आ जाता है और तैसंग ओहान को चुपा देता है और जंग को किसी तरह से वहां से भगा देता है अब उसके बाद ओहान नेक्स डे बहुत खुशन दर आ रही थी अफकोर्स वो लव में पड़ चुकी थी और जिसे वो प्यार करती थी वो भी उससे बहुत प्यार करता था अब नेक्स डे मिस्टर डू को भी पता चल जाता है वो उससे क्लिरली कह देते कि वैसे तुमने तैसंग की वज़ा से मुझे रिजेक्ट क्यों किया क्या मुझे से जादा गुड लुकिंग नहीं हूँ शाद नहीं हूँ मिस्टर डू ऐसे करते वे बहुत जादा कूल लग रहे थे जबकि तैसंग और रोहान दोनों को बहुत आकवर्ड लगता था वो पहले बिलकुल वरकिंग रिलेशनशिप में थे लेकिन अब उनका रोमेंटिक रिलेशनशिप बन चुका था वो दोनों फोन पर बातें करते थे बहुत देर देर तक और एक दुसरे को सेलफिस भी भेजा करते थे हर टाइम एक दुसरे को अपडेट रहा करते थे कि वो क्या कर रहे थे इवन के एकसर कॉल सुनते सुनते ही सोजा करते थे जैसे नए नए प्यार में सबकी हालत होती है उनकी भी बिल्कुल वैसी ही होती है एक्शली तैसंग शूट पर गया हुआ था लेकिन एक दिन अचानक रात को वो वहान को कॉल करता है उसे कहता है कि मैं तुमारे घर के बाहर हूँ प्लीज दर्वाजा खोलो वो हरान रह जाती है और कहती है कि तुम तो इतनी दूर शूट पर गए हुए थे कैसे चानक यहां पर आ गए वो खुद ही ड्राइफ करके आया था पूरे दिन की ठकान के बावजूर और कली उसने दुबारा शूट पर वापस भी जाना था यह सुनते ही ओहान कहने लगती है ऐसा क्यों तो वो कहता है मैं सिरफ और सिरफ अपनी गिर्ल्फरिंट को देखने के लिए आया हूँ और उसके बाद एक नेक्स निकाल कर उसे गिफ्ट में देता है जो के बहुत प्रिटी था और फिर उसके बाद उसे किस करने लगता है लेकिन उसे एक एमरजनसी कॉल आ जाती है और उसे वहाँ से जाना पड़ता है वो जाते जाते ओहान के दिल की धड़कने इतनी तेज कर गया था कि वो सोचने लगती क्या मुझे नीन कैसे आएगी वैल अब नेक्स डे जब वो आफिस में जाती है तो एक अलगी कांट हो गया था एक नया स्कैंडल आया था और वो रियूमर ये थी कि तैसंग और मिस्टर डू आपस में डेट कर रहे हैं और वो एक इंक्रेडिबल मेल कपल है अब ये सुनते ही पूरा का पूरा आफिस ही हरान रह जाता है और वो सोचने लगते हैं कि रियूमर पहलाने वाले पता नहीं कहां से इस तरह की बाते निकाल कर लाते हैं मिस्सर डू भी हयरान हो रहे थे और वो सोचने लगते हैं कि मेरी क्या इज़त रह जाएगी इतनी सारी लड़किया मेरे पीछे दीवानी थी वो मेरे बारे में क्या सोचेंगी वो तो अपना मूँ चुपाते हुए आफिस में जाकर बैठ चाते हैं और पिर उसके बाद वो चोएक को वहाँ पर बुलाते हैं जो कि रिपोर्टर थी उसे एक इंटर्व्यू देना चाहते थे सीवू दुबारा से अपने बेटे से मिलने के लिए जाती है जबर्दस्ति उसके अपार्टमेंट में भी गुष जाती है लेकिन उसका बेटा कहता है कि आपने मुझे दिया ही क्या है क्यों मुझे से मिलने आई है तो वो कहने लगती कि मैंने तुमें एक अच्छा नाम और गुड लुक्स दी है और फिर इतने में उनके घर पर वो ही मिस वॉन भी आ जाती जो कि हाउस की पर थी लेकिन सीवू को उसे देखकर शक हो जाता है कि यहाँ पर मेट का काम करती है लेकिन इसे तो मैंने स्टोर पर देखा था वहाँ पर इतनी एक्सपैंसिव वाच खरीद रही थी और फिर हमें दिखाया जाता है कि सीवू की अपने बेटे को हग करने की फोटो कोई वाइरल कर देता है और वो भी उसके एंटी फैन पेज़ पर यह कौन है यह था हमें पता नहीं चलता और उसके बाद जब मिस वान वापिस जा रही थी तो उसने नेकलिस ओहान के गले में देखा था जो कि उस टाइम पर तैसंग से मिलने के लिए आ रही थी वो यह देखते ही समझ जाती कि तैसंग ने से गिफ्ट दिया है यह दोनों डेट कर रहे हैं क्योंकि यही नेकलिस उन्होंने तैसंग के कमरे में देखा था अब सीवू को तो कांग वापिस लेकर चला गया था लेकिन सीवू ने सब बता दिया था कि यह जो मेड है यह बहुत सब स्पीशियस है इसे मैंने कहीं पर मेंगी शॉपिंग करते देखा है अब कंग भी उस मेड की इन्वेस्टिगेशन कराने लगता है उदरो हान तैसंग को सैड देखती है तो उसे दसली देती है और उसके बाद वो अपने मन की सारी बातें उससे करते है कि मैं बहुत हर्ट हूँ इतने सालों बात वो वापस आई और उसके बाद मेरी मेड से भी इतनी बत्तमीजी की वेल अब मिस्टर डू वाली कॉंट्रूवर्सी तो ओवर हो ही गई थी क्योंकि चोय ने इतनी अच्छी रिपोर्ट लिकी इस पर कि सारा कुछ क्लियर हो गया था और तो और इस सब के बाद मिस्टर डू की पबलिस एटी भी बहुत ज़ादा हो गई थी लोग उसे बहुत जादा जानने लगे थे वो चोय उसे कहने लगता है कि तुमें इसके बदले में कमपंसेशन देना चाहता हूँ और वो ये है कि मुझे तुमारा आर्टीकल इतना पसंदा है अगर कभी तुम किसी केस में फसो तो मैं तुमें डिसकाउंट दूँगा और फिर उसके बाद सीडियों पर दोवारा से मिस्टर डू की और तैसंग की मुलाकात होती है मिस्टर डू से चेड़ने के लिए कहते हो मेरे बॉइटर से जाने लगते है कि अप मैं सीडियों से नहीं चरपाऊंगा मैं बहुत हर्ट हुआ हूँ तुमने मुझे छोड़ किसी और को डेट करना स्टार्ट कर दिया है हमेशे से मिस्टर डू बहुत कूल होते थे लेकिन उसके बाद अपने अपार्टमेंट में खड़े होकर बाहर का नजारा देखते हुए बहुत साड नजार आ रहे थे और कहने लगते हैं कि अपार्टमेंट चान मेरे लिए बड़ा मनूस है पहले में रिजेक्ट हुआ और उसके बाद एक लड़के के साथ लव कॉंट्रोवर्सी में फंस किया वो हर्ट तो हुआ था लेकिन फिर भी किसी को शो नहीं कराता था अब मिस्वान कुछ दिनों से चुट्टी पर थी और इसी वज़ा से कंग उसे कॉल करता है वो कहने लगती है कि मेरी तबियत खराब थी इसलिए मैंने कुछ दिनों की चुट्टी लिया लेकिन जल्दी दुबारा काम पर आ जाओंगी और पिर साथ मैं ये भी कहती है कि सीवू ने मिरसाथ बहुत बुरा सलूक किया था शायद मेरी शकल किसी से मिलती है और वो मिस्टेकन हो गई थी और कंग को भी यही सुनकर एक दबह तो तसली हो जाती है लेकिन उस ताइम पर मिस वॉन एक बहुत महिंगे स्पा में बैटी अपना मैनिक्यूर पैडिक्यूर करा रही थी और इसके साथ साथ हमें ये भी पता चलता है कि वो तैसंग का एंटी फैन पेज भी चलाती है और वो जो सीवो की उसे हक करने की फोटो थी वो भी उन्होंने ही पोस्ट कराई थी अब उससे किस चीज़ का बदा ले रही है ये तो हमें आगे जाकर ही पता चलेगा आधर उसके बाद एक दिन ओहान के पास कांगा कर बैठता है और उसे पता चल जाता है कि ये दोनों डेट कर रहे हैं ये सुनते ही ओहान बहुत शर्मा चाती है कांग उन्हें बहुत सालों से जानता था और वो समझ गया था कि आज कल ये दोनों बहुत कुछ नदर आ रहे हैं इसका मतलब है कि इन दोनों के दिलापसे मिल चुके हैं उधर तैसंग अपने शूट पर था और वो वहां से कुछ सेलफिस बेचता है और वहां को और बताता है कि उसकी फेवरिट फूड खा रहा है और वहां भी यही वैसला करती है वो भी तैसंग का फेवरिट खाना आजमगवा कर खाने लगती है और बस इसी तरह से उन दोनों की स्क्यूट सी लव स्टोरी में प्रोग्रेशन चलता रहता है और बस इसी तरह से उन दोनों की स्वीट सी लव स्टोरी आगे बढ़ती रहती है लेकिन उहां को तैसंग की मेट पर शक था और इसी बारे में उसने कंग से भी बात की थी तो वो दोनों उसके अपार्टमेंट पर जाते हैं उसका पता करने के लिए लेकिन वहां जाकर पता चलता है कि कोई और ही रह रहा है उस फ्लैट में और जब हमसे पूछा जाता है तो पता चलता है कि मिस वॉन यहां से थोड़े दिनों पहले ही मूव कर गई है ये बात मिस वॉन को भी पता चल जाती है actually वो सिरफ वो अपार्टमेंट नहीं बरके पूरी की पूरी बिल्डिंग ही on करती थी और उसने उस अपार्टमेंट वाले को कहा था कि अगर कोई मेरा पूछना आए तो यही कहना कि मैं यहाँ से move कर चुकी हूं और इसके बंदे वो उनका rent भी माफ कर देती है वेल अब कंग ने रिसर्च तो करा ली थी और इन्वेस्टिगेशन के नतीजे में उसे पता चलता है कि मिस वान एक फिल्डी रिच है यहाँ पर बहुत सारे प्लाजाज और बिल्डिंग्स उसके नाम पर है अगर वो इतनी रिच है तो फिर किस वज़ा से और किस मकसद के अंडर वो तैसंग की मेड़ बनी हुई है लेकिन उसी टाइम पर ओहान के आफिस में कुछ गिफ्ट साते हैं और वो बहुत सारे लोगों को मिस वान नहीं भेजे थे वो सब चीजें ब्रेंडिट थी ये सारे लोग ये देखकर हैरान रह जाते हैं और जो गिफ्ट ओहान के नाम पर आया था उसमें एक लेटर भी था और लिखा हुआ था तुमें क्या लगता है कि तुम बहुत स्पेशल हो बिल्कुल भी नहीं तुम बिल्कुल ओर्डिनरी हो उस नेक्रस की तरह जो तुम्हें तैसंग ने दिया है और उसी टाइम पर तैसंग के पास मिस वान पहुंच चुकी थी और वो जाते वे उसे कहने लगती हैं कि आज मैं आखरी दिन आई हूँ इसलिए तुम्हें गुडबाई बोलने के लिए आई हूँ मिस वान जानती थी के लोग मुझ तक पहुंच चुके होंगे इसलिए उसने भी इस ट्रामे को एंड करने का फैसला किया था वो जाते जाते तैसंग को गुडबाई करते वे हक करती है और कहती है कि अब जब भी तुम्हें कहीं पर भी सॉल्ट नजर आएगा तो मेरी याद आएगी क्योंकि मैं जान बूच कर तुम्हारे सूप में सॉल्ट तेज कर दिया कर दी थी अब जब वो जाने लगती हैं तो कांगुने पकड़ लेता है वो अपार्टमेंट ही नहीं पुरी बिल्डिंग ही मेरी है उदर तैसंग भी इतने बड़े धोके के बाद अब शौक में बैटा हुआ था वो बहुत सैंसिटिव था लेकिन लोगों को दिखाता नहीं था और फिर हमें पता चलता है कि मिस वान एक साइको टाइप की वूमन है वो बहुत सारी सिलेब्रिटीज जो भी उनको पसंद थे उनको स्पेशल गिफ्ट बेजा करती थी लेकिन तैसंग ने उनका गिफ्ट रिजेक्ट करने की इमत की थी जो के एक लिमिटेड एडिशन वाच थी इसी वज़ा से वो उससे बदला लेना चाहती थी इस तरह के लोगों को कुछ ना कुछ एडवेंचर करने में फ़न फील होता है और इसलिए वो उसके घर पर मेड बनी थी और उसके दिल और दिमाग हार चीज़ पर एक प्रिंट छोड़कर उसकी लाइफ से जा चुकी थी वो यह नहीं चाहती थी कि कभी भी उसे बुला पाई क्योंकि वो पहला इंसान था जिसने उन्हें इगनोर करने की मत की थी आप कांग जाकर यही बात मिस्टर डू से भी डिसकस करता है कि हम उसको सू करना चाहते हैं लेकिन उख कह देते हैं कि आप लोग मिस वान को कुछ भी नहीं कर सकते क्योंकि जो कुछ भी उसने किया वो बलकुल लीगल था कुछ भी लीगल नहीं था उसे कोट में घसीटने का कोई फाइदा नहीं होने वाला वो ही केस जीतेगी वदर सीडियोक आज जियोंक के साथ खड़ा हुआ था उसने नेया ड्रेस ट्राइ किया था वो बहुत सुन्दर लाग रहा था लेकिन यहीं पर ही वो जियोंक के सर पर उसके बालों पर हाथ फेरना चाहता था जैसे हमेशा कांग किया करता था लेकिन ऐसा करने से वो खुद को रोक लेता है और पिर उसके बाद जीयोंक कांग के पास जाती है कांग ने आज ड्रिंक किया हुआ था जियांग भी उसके साथ बैट के बाहर ड्रिंक करने लगती है लेकिन यहाँ पर कांग उसे बातों ही बातों में ऐसे बीएव करने लगता है कि जैसे वो एक छोटा बच्चा उसे समझता हो अपना जूनियर वो उसे कहता है कि तुम कितने जल्दी बड़ी होती जा रही हो लेकिन यह सुनते ही जियांग बहुत दुखी हो जाती है और कहती है कि मिस्टर कंग आएंदा से प्लीज मेरे हेड़ पर पैट करने की कोई सुरूरत नहीं क्योंकि ऐसा करते हैं तो मेरे मानी मन में फीलिंग्स आने लगती हैं आपके लिए और उसके बाद हमें लुका की ग्रेव को दिखाते हैं उसकी ग्रेव पर आज एक लड़का खड़ा हुआ था और वो यही कह रहा था कि तुम इस दुनिया से चले गए लेकिन मैं तुमारा बदला लूँगा और तैसंग को सबक सिखाऊंगा यह सब उसी की वज़ा से हुआ है और इसके साथ ही वो तैसंग का एंटी फैन वाला पेज ओपन करता है और उस पर कुछ पोस्ट करने लगता है एक्शली यह तैसंग का दुश्मन था लेकिन साथ ही साथ हम एक और बात पता चलती और वो यह थी कि तैसंग की एजन्सी से ही कोई उसका दुश्मन है जो कि उसके खिलाफ खबरेया उट करने लगता है और तैसंग बचारे के खिलाफ जब भी कोई स्कैनल निकलता था उसे तो अब नहीं परिशानी लग जाती थी क्योंकि वो हां तो उसकी गर्फरेंड बन चुकी थी और इसकी वज़ा से उसकी गर्फरेंड को ओवर टाइम करना पड़ता था उदर चॉय के आफिस में उसका बॉस उसे बार बार एक नियूस पब्लिश करने को बोल रहा था किस पर आर्टिकल लिखो वो कन्फरम करना चाहती थी लेकिन वो जल्दी में उसे टाइम ही नहीं देता और उसके बाद जब वो पब्लिश कर देती है तो थोड़ी देर बाद उसे पता चलता है कि उसकी नियूस रॉंग साबित हुई है और उसके बाद उसे अपॉलोजाइज भी करना पड़ता और आर्टिकल भी काटना पड़ता है लेकिन फिर भी उस स्टार की एजनसी उसे सूप कर देती है उदर तैसंग को दिखाते हैं वो आज एक जगापर सूप पी रहा था लेकिन वो सूप देखते ही उसे दुबारा से मिस्वान की याद आने लगती है जैसे उसने बोला था वो वाकिए उसकी लाइफ में एक प्रिंट छोड़ कर गई थी और वो भी साइकोलोजिकल डिसॉर्डर टाइप का वो इस शॉक की वज़ा से और कुछ अपनी न्यूज की वज़ा से काफी अपसेट रह रहा था यहां पर सी यो उसके पास आता है एक्शली बहुत से लोग थे जो उसकी केर करते थे इतने में कंग भी उसके पास आता है और वो भी उसके लिए प्रेजन्स लेकर आया था और इंदियां सबसे दादा खुश तो वो तब होता है जब उसके शूट पर उहान उससे मिलने के लिए आती है और उससे कहने लगती है कि मैं तुमारे लिए डिनर लेकर आई हूँ इससे पहले कि धंडा हो जाया हम मिलकर खाते हैं लेकिन तैसंग उसे देखकर बहुत खुश था और उससे कहता है कि यू मेड माई डे और उसके बाद वो दोनों आई बलिंकिंग की गेम खेलने लगते हैं लेकिन यहीं परी वो दोनों इकठा क्वालिटी टाइम स्पेंड कर ही रहे थे लेकिन साथ साथ में काफ़ी डरे भी हुए थे कि कोई उनको देखना ले उधर हमें चॉय को दिखाते हैं अब वो एक केस में फांस तो चुकी थी तो मिस्टर डू के पास जाती है कि फ्लीज मेरी हेल्प करें तो मिस्टर डू से उसी लॉयर के पास लेकर जाते हैं जिसकी तरफ से सू किया गया था Actually, वो ही lawyer उस actress का boyfriend था और Mr. Do अपनी जान पहचान की वज़ा से रिक्वेस्ट करते हैं कि प्लीज एक दफ़ा ये case वापस ले लें ये लड़की मुझे बहुत अच्छे से जानती है, इससे गलती हो गई है और वो इस बात पर case वापस ले लेता है उदर ज्यांग वो तो बहुत जादा सैर थी, उसने पाफनाओं में आकर कांग को बता तो दिया था कि वो उसे लाइक करती है, लेकिन हम रो रही थी कि मैं उसे नजरें कैसे मिलाऊंगी उदर हमें ओहान को दिखाते हैं, वो आज मिस वान से मिलने के लिए जाती है लेकिन मिस वान उसे टीज करने लगती हैं जो लीकटी बाते सुनाती हैं कहती हैं कि तुम इतनी स्पेशल नहीं कि मैं तुम्हारे और तैसंग के बारे में न्यूज को आउट करूंगी और साथी साथ ये भी कहती है कि तैसंग के सामने तुम बिल्कुल फीकी सी लड़की हो थोड़े दिन वो तुम से अपना दिल बहलाएगा और उसके बाद तुम्हें छोड़कर आगे निकल जाएगा अब ये सुनकर ओहान एक दफ़ा सैड हो जाती है और उसके बाद तैसंग उसे अपने साथ एक डेट पर लेकर जाता है वो ड्राइव करके उसे अपने साथ एक सी साइड पर लेकर गया था उसने वहाँ पर एक कैम्प लगाया हुआ था और वो दोनों इकटे बैठकर इंजॉय करने लगते हैं और वहां आज तोड़ी तोड़ी डाउन दिखाई दे रही थी और कहती है कि मुझे स्टार्स नहीं दिख रहे लेकिन वो उसे चेर अप करने की कोशिश करने लग और कहता है कि तुम ही तो मेरी स्टार हो तुम्हारे होते वे किसी ओ स्टार की क्या ज़रूरत ओहान उससे कहने लगती है कि तुम्हारे पीछे तो इतने ही लड़किया दिवानी है मेरे से बहुत ज़्यादा सुन्दर बहुत ज़्यादा कैपेबल लेकिन तुमने मुझे चूस किया कहीं तुम मुझे छोड़ तो नहीं जाओगे मैं कहीं एक क्राउड तो नहीं बन जाओगी तुम्हारे लिए लेकिन हो कहने लगता है कि मुझे तुमसे लव एट फर्स्ट साइट हो गया था उस वकत जब ना में इतना बड़ा स्टार था और नहीं तुम मेरी लाइफ में इतनी स्पेशल थी वो बोलता है कि मैं तुम्हें पहले भी प्रॉपोस करना चाता था लेकिन स्टूडेंट टाइब में नहीं कर सका क्योंकि मैं नहीं चाता था कि मैं एजेक्ट हो जाओ या मेरी वज़े से तुम्हें लोग तकलीफ दें लेकिन इतने इस सालों से अपने दिल में तुम्हारा प्यार दबाए हुए हूँ अब हम मिले हैं तो प्लीज तुम ऐसा ना सोचो मैं तुम्हें कभी छोड़ने का सोच भी नहीं सकता तैसंग भी अपने एंटी फैन पेज़ पर एक पोस्ट देखता है जिसके थूरू से पता चल जाता है कि उसकी एजन्सी में कोई है जो उसका दुश्मन है लेकिन ये कौन है ये वो अभी तक पहचान नहीं पाया था जबकि अधर आफिस में यॉंग जब भी कंग को देखती थी तो उसे देखकर रास्ता बदल लेती थी लेकिन आज कांग उसे रोकता है और बहुत कूल स्टाइल मुझसे कहता है कैसे मुझे देखकर रास्ता बदलना छोड़ दो मुझसे भाग दें की कोई जरूरत नहीं मैं तुमारी फिरिंग समझ गया हूँ लेकिन अभी तक मैं अपनी नहीं समझ पाया इसलिए तुमें कोई जवाब नहीं दिया इसलिए प्लीज अब इसे प्रोफेशनल रहो और बिल्कुल वैसे ही जैसे हम पहले थे यह सुनकर यॉंग को थोड़ी सी तसली हो जाती है और नॉर्मल एक्ट करने लगती है अब उसके बाद तैसंग काफ़ जदा परेशान था अपने उस एंटी फैन की वज़ा से और वो जब एजनसी में आता है तो सब के फिसस को गोर गोर से और उनके आईडी से को देखने लगता है कि किस से वो आईडी मैच करती है जो के बलर करके सोचल मीडिया पर पोस्ट की गई थी लेकिन अभी तक उसे फाइंड आउट नहीं कर पाता यही पोस्ट हो जाकर कंग को भी दिखाता है वो भी यह देखकर परेशान हो गया था शाम को उसका अपने नेबर मिस्टर डू से आमना सामना होता है वो उसे बूशना लगता है कि क्या इस एजनसी की आईडी तुम्हारे पास भी है वो कहता है हाँ है तो उसे डारेक्टली पूश लेता है क्या मैं तुमसे बैठ कर कुछ बात कर सकता हूँ वो उसे पूशता है क्या तुम मेरे एंटी फैन हो क्योंकि मुझे लगता है कि तुम्हारे पास ही सबसे बड़ी रीजन है मेरे खिलाफ बातें करने की लेकिन मिस्टर डू कहने लगता है कि अगर वाकई मैं तुम्हारा एंटी फैन हो और तुम्हारे खिलाफ कहीं पर कुछ पोस्ट कर रहा हूँ तो फिर तो मैं तुम्हारा नेबर भी हूँ कितना डेंजरस है तुम इस वकत मेरे अपार्टमेंट में बैटे हुए हो अब वो वहां से उसे तो भेज़ तो देता है कि उसना उसके हाथ की बनाई हुई पूरी की पूरी काफी खतम कर दी थी उदर आफिस में कंग और ओहां दोनों ही बहुत परिशान बैटे हुए थे क्योंकि उनसे तैसंग की परिशानी नहीं देखी जा रही थी वो बहुत ज़ादा स्ट्रेस में था क्योंकि वो ही ब्लैक मेलिंग वाला स्माइल बॉई अब उसे परसनल नमबर भी मैसेज करता था और उसे ब्लैक मेल करने की कोशिश करता था धंकी भी देता था इतने में बैटे बैटे कंग को क्लिक कर जाता है और उसे समझ आ जाती है कि वो इस स्माइल बॉई को जानता है उसको यार आता है कि तैसंग का पुराना मैनेजर उसने एक दफ़ा कहा था कि वैसे तो बहुत स्माइल करता है लेकिन इसने आज तक मुझे देखकर स्माइल नहीं करी वो जान जाता है कि मिन्यू यकीन ये वो ही होगा वो जाता है और उसे रंगे हाथों पकड़ लेता है जो कि उसी टाइम पर रिपोर्टर्स को कोई फेक निउस सेंड करा था तैसंग से रिलेटिड उसे बदनाम करने के लिए और तैसंग को भी उसने कुछ मैसिज भेजे थे और वो ये थे कि वो उसकी और सी वान की फोटोस लीक कर देगा उसे लगा था कि शायद इसका एक ओल्ड एजड पुरानी एक्ट्रिस सी वान के साथ कोई चकर चल रहा है ये फोटोस देखते ही तैसंग को स्ट्रेस होने लगता है कभी भी अपनी ममी का नाम मीडिया पर नहीं लाना चाहता था और अब उनके बारे में इस तरह की नियूज ये देखते ही वो बहुत ज़ादा डर जाता है उसे बहुत टेंशन होने लगती है और वो जैसे ये अपने बिल्डिंग से बाहर निकलता है रिपोर्टर उसे घेर लेते हैं वो बार-बार उसे क्वेस्चन करे थे कि आपका और सीवू का क्या रिष्टा है और ये सब सुनते हुए तैसंग को ऐसे लग रहा था कि जैसे उसके कान बंद हो रहे है दुनिया घूम रही है और उसे कुछ समझ नहीं आ रही वो बस गिर जाता है जब वो गिरता है तो उस वक्त ओहान उसकी तरफ दौटती हुई आ रही थी और तैसंग के मन में बस इतना ही था कि ठैसंग को और ये ओहान के बारे में नियूज नहीं थी क्योंकि वो ओहान को कभी भी टेंशन नहीं देना चाहता था लोग उसे बुली करते उसका और तैसंग काना मिकठा देख कर और फिर इसी के साथ ही हम एक फ्लेश बैक दिखाते हैं एक्शली तैसंग का और कंग का रिष्टा बहुत पुराना था जब तैसंग की पहली मुवी रिलीज हुई थी तब उसकी मम में उससे मिलने के लिए आई थी लेकिन उसने मिलने से इंकार कर दिया था अब वो बहुत परेशान था तो यहां पर कुछ ड्रंक लोग आते हैं जो कि तैसंग को तंग करने की कोशिश करते हैं कांग उनके सामने रिजिस्ट करता है लेकिन उनसे मार खा बैठता है उन पर हात नहीं उठाता है क्योंके उस टाइम पर नई नई मूवी तैसंग की रिलीज हुई थी और कोई भी कॉन्ट्रोवर्सी में अगर वो पढ़ता तो उसकी मूवी पर एफेक्ट होता इसलिए कंग बिचारे ने मार खा ली और यह पहला दिन था अजब तैसंग ने उसे उसके फर्स्ट नेम से पुकारा था और तब से लेकर अब तक वो बिलकुल फ्रेंड्स की तरहां थे अब नेक्स्ट डे सीवू एक प्रेस कॉन्फरेंस करती है और सारी दुनिया को बता देती है किस तरह से उसकी और तैसंग की फोटोस को घलत यूज़ किया जा रहा है एक्शली वो तैसंग की माम है और ममी ने बेटे को कितना हर्ट किया है इस वज़े से उनका रिष्टा बहुत सोर है तैसंग को यह सब देखकर गुसा आ रहा था क्योंकि उसने कहा था किओ कभी भी सीवू के बेटे के नाम से अपनी पहचान नहीं चाहता उसने थो ओहान को भी रोका था कि प्रेस कानफरेंस मत होने देना मैं कुछ भी बर्दाश कर लूँ गा लेकिन मुझे अपना नाम सीवो के नाम के साथ नहीं चाहिए पर ओहान नहीं स्टेप ले लिया था क्योंकि इस वकत बहुत जरूरी था इसी वज़ा से उनके बीच थोड़ी बहुत लड़ाई भी हो चुकी थी दूसरी दरफ मिस्टर डो को दिखाते हैं वो अकसर चॉय के ब्लॉक्स को पढ़ता था और वो जो आर्टिकल्स लिखा करती थी उसे काफ़ी इंट्रस्टिंग लगते थे वो उसकी तारीफ भी किया करता था उसके पस्ना नमबर पर मैसेज करके इसी तरह से उनके बीच काफी नजदीकियां बढ़ने लगी थी अब बचारा तैसंग एक कॉंट्रोवर्सी से निकला नहीं था कि अगली में फंस गया था एक्शली जब वो एफ्रीका में रहा था तो वहां पर एक बच्चा था जिसका नाम लूका था और उस बच्चे के ममी डैडी नहीं थे और तैसंग उसका बहुत ख्याल रखता था उसने अफ्रीका से उसे लैटर भी बिचा था जिसमें उतैसंग को पापा कह रहा था और यही लैटर लीक हो गया था और लोग कहते थे कि उसका अफ्रीका में एक इलीगल चाइल्ड है और उसी की केर करने के लिए वो एक साल पीछे वहाँ पर गया था लेकिन जो लोग उसे अच्छे से जानते थे वो सब ये पहचान गए थे कि है सिरफ एक क्रियूमर है जिन में ओहान भी शामिल थी और उसके सासाथ दाहे भी दाहे के पास तैसंग जाता है लेकिन वो कहती है कि किसी कॉंट्रोवर्सी को लेकर मैं बिल्कुल भी परिशान नहीं हम दोनों को स्टार्स हैं और हपका साथ देना मेरा फर्ज है वो कभी भी उसे ये फील नहीं कराने देती थी कि वो उसके एक क्रेजी फैन है अब वोहान से तो तैसंग मिल नहीं रहा था जबके वोहान जब आफिस में थी तो उससे मिलने के लिए कोई आता है और वो थी सीवू जो कि आकर उसका ठैक्स करती है कि तुमने मुझे इस प्रेस कांफरंस करने के लिए अगरी किया मैं उसे समय नहीं दे पाई इसलिए मैं बहुत शर्मिनदा हूँ और वो बताती है कि उसे अलजाइमर की बेमारी है और अब उसकी मेमरीज आहिस्ता हिस्ता एरेज होती जा रही है इससे पहले कि अपने बेटे के साथ किया हूँ जल्म उसे बूले उसे माफी मागने के लिए आई है वेल अम नेक्स डे तैसंग फाइनली उसका घुसा ठंडा होई जाता है और वो अफिस में आता है और रोहान को कहता है कि मैंने तुम्हें मिस किया वो कहती है कि मैंने भी तुम्हें बहुत मिस किया और वो उसका हाथ पकड़कर उससे सौरी करता है कि इस अब जरूरत थी इसलिए तुमने इस टेफ लिया मैंने तुम पर फजूल में इतना घुसा किया अब उसके बाद कांग भी तैसंग को समझाता है कि तुम्हारी मम्मी के साथ क्या प्राब्लम्स चल रहे हैं और एक दफ़ उनको एक चांस तो देख कर देखो और इसके साथ साथ उनका CEO भी सीवू से जाकर मिलता है उस सीवू को अच्छे से जानता था और उसे ये भी पता था कि जब तैसंग के डैड की डैथ हुई थी तो उस ताइम पर उसने प्लेन से उतरने की कोशिश की थी लेकिन तब तक प्लेन टेक आफ कर चुका था उनके फ्यूनरल पर उस शर्मिंदगी की वज़ा से नहीं पहुंच सकी और बाहरी खड़ी रही एक्शली नहीं मिस अंडरस्टैनिंग्स की वज़ा से उस माँ और बेटे के बीच इतने प्रॉब्लम्स क्रियेट हुए थे इतने सालों से आज तैसंग को कांग अपने सास लेकर आता है और मम्मी उसे बहुत कुछ एक्स्प्लेन करती है उसे माफी भी मांगती है कि मुझसे बहुत अगलतिया हुई थी पर इससे पहले कि मेरी मेमरीज खतम हो जाए मैं ये भी पहचान ना छोड़ दू कि तुम कौन हो मैं तुमसे माफी मांगने आई हूँ और तैसंग भी फाइनली उनको माफ कर ही देता है और दोनों मां बेटा एक दुसरे को हग करते है और उसके बाद सीवू तैसंग को छोड़ अपनी उसी दुनिया में वापस चली जाती जहां से वो आई थी और उसके बाद ओहान जाता है और तैसंग को हग करता है उसका थैंक्स करता है कि तुम फ्रेंड्स की एफर्ट्स की वज़ा से ही मेरे दिल पर जो इतने सालों से पत्तर रखा हुआ था अब वो हड़ चुका है और उदर दूसी दरफ हमें दिखाते हैं कि यूना और जैहून वो दोनों आपस में ब्रेक अप कर चुके थे क्योंकि उन्हें लगता था कि उनका जब टूथ आउट होगा तो दुनिया उनको ब्लेम करेगी और यह उनके कैरियर के लिए अच्छा नहीं है स्टार्ट में ही कांट्रोवर्सी में नहीं पढ़ना चाहते थे और उनके साथ साथ उनके जो ड्रामे में रोल था उन्होंने भी आपस में ब्रेक अप कर लिया था और यह सीन बहुत रियलिस्टिक सा शूट होता है अब एक दिन कंग और जियोंग दोनों डिनर पर मिलते हैं और उसके बादों दोनों वॉक कर रहे थे कि हाँ पर जियोंग इतनी शर्मिंदा होती है कि कंग से कहती है क्या तुम प्लीस बुला सकते हो जो मैंने तुम से एक दफ़ा अपना लव कंफेस किया था बूल जा समझा है सा कभी भी नहीं हुआ था लेकिन कंग कहने लगता है क्यों भूलना हूँ यह तो मेरी लाइफ का एक बहुत कीमती मूमेंट था और उसे बताने लगता है कि सोचने में मुझे थोड़ा तो समय लगा लेकिन अब मैं भी तुम से प्यार करता हूँ और उसको येस कर देता है वो कहता है कि पहले मुझे अपना काम ज़्यादा पसंद था वो कहता है कि पहले मैं अपने काम में ज़्यादा सीरियस था और मैं वर्क प्लेस पर कभी भी रोमैस नहीं करना चाहता था लेकिन मुझे अब लगता है कि काम से भी बढ़कर मेरे लिए ज़्यादा इंपोर्टन तुम हो चुकी हो हम उसके बाद ओहान और तैसंग दोनों मिलकर अपने उसी कामन फ्रेंड लूका की ग्रेव पर जाते हैं जिसका रियल नेम यून्मू था वो से शेयर करते हैं कि किस तरह से अब हम दोनों डेट कर रहे हैं और कैसे तैसंग की और उसकी ममा की आपस में सुला भी हो चुकी है लेकिन जैसे ये तैसंग वहाँ से वापस घर आता है तो वो देखता है कि उसके दर्वाजे पर किसी ने नोट रखा हुआ है और यही लिखा हुआ था कि ये मत भूलना कि यून वो की डेथ तुम्हारी वज़ा से हुई थी अब तैसंग वही लेटर उठाता है और शीतर चला जाता है मिस्टर डो के घर पर उसे दिखाता है और बताता है कि किस तरह से हर साल उसकी डेथ एनिवर्सरी के पास मुझे इसी तरह के लैटर्स मिलते है और यह कोई और नहीं बलकि उसका एक्स मैनेजर सेंड कर रहा है उसके एक्स मैनेजर का नाम मिस्टर यू था और मिस्टर यू को ऐसा लगता था कि जैसे तैसंग की वज़ा से यूनु की जान गई है लेकिन तैसंग और यूनु दोनों स्कूल में भी कठे पढ़ते थे और उन्होंने एजनसी भी कठे जॉइन की थी वो दोनों बिल्कुल बेस्ट फ्रेंड्स की तरह से बहुत क्लोस दिखाई देते थे यूनु बहुत जाता स्ट्रेस में था और इन दे एंड उसने खुद की खुद ही जान ले ली थी और उसके बाद उसके फ्यूनरल पर तैसंग नहीं पहुंच सका था क्योंकि वो किसी शूट की वज़ा से आउट ओफ स्टेशन था वैल अब उसकी डेथ एनिवरस्ट्री तो गुजर जाती है और उसके बाद सारे लोग उसी बार में जाते हैं जहांपर मिस्टर यू काम करता था लेकिन मिस्टर यूस टाइम पर वहां नहीं था तैसंग उससे मिलना चाता था क्योंकि वो जानता था कि वो ही मैनेजर ये सारा कुछ करा रहा है और उसने मिनियू को भी यूज किया है अब यहां पर चॉय भी आई हुई थी और मिस्टर डू उसे अलग से एक ड्रिंक करने के दिए ले जाता है और कहता है कि 6 पीम के बाद मैं सिर्फ उन लोगों से मिलता हूं जो कि मेरे बहुत क्लोज है और हमारा इसका मतलब है कि वर्क से उपर का रिलेशन है अब यहां पर चॉय भी बहुत सैड हो जाती है और उसे बताती है कि जब यूनू ने अपनी जान ली तो उसे एक दिन पहले उसका इंटरव्यू मैंने किया था और यह सोच सोच करो काफी दुकी होती है उसे यूनू बहुत इनोसेंट लगता था अब नेक्स डेट तैसंग मिस्टर यू से मिलने के लिए जाता है और उससे कहता है मुझे इतने सालों से पता है कि सारा कुछ तुम ही करा रहे हो और पर उसके बाद मुझे उससे कहने लगता है कि मेरी सिर्फ इतने गलती है कि मैं उस दुख का और उस तकलीफ का अंदाजा नहीं लगा सका जिसमें उस वकत यूनू था वो दोनों बेस्ट फ्रेंड्स हुआ करते थे लेकिन यूनू और तैसंग दोनों ही उसके स्ट्रॉगलिंग एक्टर थे और यूनू बहुत सारी पार्ट टाइम जॉब्स भी किया करता था उस पर उसकी फैमिली का प्रेशर था और वो उससे पैसे भी मांगते रहते थे इसी समय एक बहुत इंपॉर्टन्ट रोल आया था जो के पहले यूनू को मिला था लेकिन बाटनों से कैंसल करके तैसंग को दे दिया गया था और इसी वज़ा से मिस्टर यू बलेम करता है कि तैसंग ने जान बूच कर उससे ये रोल चीना था अगर ऐसा ना होता तो आज वो जिन्दा होता लेकिन यहां पर तैसंग उसे सब बताता है कि किस तरह से वो आज भी इस चीज़ को लेकर रिग्रेट कर रहा है और वो एक साल अफरीका में जाकर इसी दुख को भूलाने के लिए किया था और उसने वहाँ पर जितनी भी चैरिटी की है सब की सब उसने यून वू के लिए किया है और वहाँ पर वो जिस बच्चे लुका को एडॉप्ट कर चुका है वो भी यून वू का ही स्टार नेम था और वो Mr. You को समझाने में कामयाब हो ही जाता है कि वो भी यूनो को उतना ही लाइक करता था जितना Mr. You करते हैं जबकि दुसी तरफ हमें दिखाते हैं कि जैहून और यूना उनका मुवी में एक सीन शूट होता है और वहां पर उनका दुबारा से पैच अप हो गया था और ऐसा लग रहा था कि जैसी ये सीन रियल में हो रहा है जबके उन दोनों के मैनेजर्स तो ये देख देखकर थैंक्स गॉड करे थे कि बस इनकी शूटिंग खतम हुई अब हम कभी भी नहीं चाहेंगे कि दोनों इतना लड़ते हैं किसी भी ड्रामा में एक दूसरे के साथ काम करें लेकिन हो ये नहीं जानते थे कि वो दोनों तो रियल में प्यार में पढ़ चुके हैं और कंग जब भी यांग को देखता था तो सोचता था कि कोई इतना भी क्यूट कैसे हो सकता है और उसके बाद है, CEO आज ओहान को अपने पास बुलाता है और बातो बातों में उसे कहता है, कि मुझे लग रहा है, जैसे तैसं किसी को डेट करा है पता नहीं क्यों कुछ बदला बदला लग रहा है, विर्ड एक्ट करता है, हर वकत फोन से नजरे ही नहीं हटाता, अब वहान ही तो लड़की थी, तो वह से कहने लगती, कि मुझे इस बारे में कुछ नहीं मालूं, मैं तो अपने काम में इतनी बिजी रहती हूं, और मेरा न दोनों कुछ तरह से देख लिया था, वो से देखते ही एक दूसरे से अलग हो जाते हैं, लेकिन से यो को कुछ खास समझ नहीं आई थी, उसे लगा था कि जैसी एक दूसरे को मानने की कोशिश कर रहे हैं, वो कहते हैं, तुम दोनों कब बड़े होगे, कब अपने लड़ा के लिए कुछ सुईट्स लेकर आता है, लेकिन एक्शली वो अपनी ओहान के लिए लेकर आया था, उसके फेवरिट स्नाक्स, लेकिन किसी को कुछ पता ना चले, उसे पूरे ओफिस को ही देने पड़ते हैं, लेकिन वो यह नहीं जानते थे, कि ओफिस के सारे लोग तो पह कर जाना चाहता हूं, लेकिन ओहान कहती है कि आजकल हमें ज्यादा इहत्यात करनी पड़ेगी, इसलिए हम वो ही समय कट्थे बिता सकते हैं, जो मैं तुम्हारे गारा आजाओं, या पिर हम आफिस में मिलें, अब तैसन को एक शेयदानी आइडिया आ गया था, और वो ऐसा करते हैं, कि जाता है CEO के पास, और उससे कहने लगता है, कि मैं अगला ड्रामा एक आफिस रोमेस्ट पर करना चाहता हूं, इसलिए मुझे वाइब चाहिए, मैं थोड़े दिनों आफिस में ही काम करूंगा, अब इसी बहाने, वो रोजाना एक CEO का ड्रेस अप करके आफिस म समय बिताएगा, ओहान को भी उसका या आइडिया पसंद आता है, और वो सोचती है कि इस तरह से कोलीक्स हम पर शक भी नहीं करेंगे, लेकिन उन्हें क्या पता था, कि कोलीक्स तो पहले ही सारा कुछ जानते हैं, वो तो प्यार में पढ़े हुए थे अंदे थे, उन्हें छुप नहीं सकते, अब तैसंग वहां रहते वे ओहान की बहुत अच्छे से केर करता था, उसे एकसर काफी भी बना कर दिया करता था, लो कैफीन वाली, और मौका पाकर चोरी-चोरी उसे कभी-कभी किस भी घर लिया करता था, जबकि यॉंग और कंग, उनकी भी जोरी बह चुपा लेता है, क्योंकि उसे बहुत ठंड लग रही थी, और उसके बाद वो दोनों किस भी करते हैं, अब आफिस में रहते रहते एक दिन तैसंग को अंदाजा होता है, कि वो अपनी गर्फरिंड ओहान को जादा अच्छे से नहीं जानता, जितना कि उसे बाकी को लीक् कौन सी चीज पसंद है, कौन सा सीजन उसे अच्छा लगता है, और किस जगा पर वो जाना चाहती है, वो बहुत परेशान होता है, यह सारे सवाल ओहान से जाकर पूछता है, लेकिन वो कहती है, कि तुम हमेशा अपनी दुनिया में गुम रहते हो, लेकि मुझे तुमानी ह रिलेशन्शिप को तो सिर्फ कंग और साथ साथ जियोंग ही जानते थे, तो वो सोचता है कि क्यों ना, मैं जियोंग से बात करूँ, अब वो कंग को तो बहुत अच्छे से जानता था, क्योंकि वो उसका मेनेजर रहा था, उसके साथ होता था, तो वो जियोंग को कंग के बारे में सारी information लिख कर देता है और जियोंग बहुत अच्छे से जानती थी ओहान को तो वहान की पसंद ना पसंद उसके बारे में हर important चीज़ के notes बना कर तैसंग से share करती थी इसी तरह से उनकी अदला बदली जारी रहती थी और एक दूसरे की love life में help कर रहे थे अब आफिस में जो कुलीक्स थे वो अच्छे से जानते थे कि तैसंग यहां क्यों काम कर रहा है अब तैसंग भी उनसे बहुत सूइटली बात करता था और ओहान की details निकालने की कोशिश करता था यहां पर वो लो तैसंग का miss use भी करते हैं और उसे एकसर ऐसे काम दे दिया कर रहा है अब वो बिचार हैं के चोटे-चोटे काम कर रहा होता है कि यहीं पर ही कंग कर देखे possibility की वज़ा से और उसे सू कर दिया जाता है यहां पर चॉय उसकी help करती है और से Mr. Do के पास लेकर आती है Mr. Do उसकी legalी काफी help करता है और इससे पहले कि वो लोग कोर्ट में गसीटे जाते बाहरी उनकी settlement करा देता है बहुत चॉय से काफी कुछ हो जाता है और चॉय अफकोर्स Mr. Do से अब वहां से वापसी पर Mr. Do चॉय से कहता है कि क्या तुम आज मेरे साथ डिनर पर चलोगी तो चॉय कहती है कि आप तो 6 बजे के बाद काम की बात ही नहीं करते हैं को लीक से नहीं मिलते नहीं कोई बिजनस पर डील करते हैं तो कह कि नहीं उसका हाथ पकड़कर उससे कनफेस करता है कि मैंने तुम्हें इन दिनों बहुत अच्छे से अब्जर्व किया है और तुम्हें देखकर मुझे गर्व होने लगता है मेरी गिर्फरंड एक अमेजिंग परसनेल्टी है तुम्हें मैं जितना क्लोजली देखता जा मुझे लगता है कि मैं पहले से भी ज्यादा तुमसे प्यार करने लगा हूँ और साथी साथ मों उसे थैंक यू भी करता है कि तुम मेरे लिए और दूसरे स्टार्स के लिए कितनी मेहनत करती हो मुझे कभी भी पहले ये रियलाइज नहीं हुआ था अब ओहान को अपनी व गोई फ्रेंड्स जो के कांग और तैसंग थे बहुत सैड बैटे हुए थे वो कहते हैं कि इतने दिनों बाद हम अपनी अपनी गर्फ्रेंड से दूर हुए हैं लगता है कि जैसे दुनिया बिलकुल खामोश सी हो गई है वो दोनों ही उन्हें बहुत मिस्स कर रहे थे जब दिखाई देती हैं वो उससे क्लिप उतारता हैं और उसकी एक रिंग बनाकर यूना के हाथ में पहना देता हैं और कहते हैं लेट्स गेट प्रेग्नेंट ओ आम सॉरी लेट्स गेट मैरीड अब फाइनली वो दुनों शादी करने वाले हैं जबकि दूसी तरफ तैसंग बह एक दिन अपनी एनिवेटर में जा रहा था सुबा सुबा तो वो देखता हैं कि मिस्टर डू के साथ चोई खड़ी हुई है वो दोनों को इस तरह से एकठे देखकर शॉक्ट रह जाता हैं और पूछता हैं कि चोई क्या तुम भी हमारी बिल्डिंग में शिफ्ट हो गई ह लेकिन फिर ह्रान होता है कि हमारे फ्लोर पर तो तो त्रफ दो यूनिट है एक मेरा और एक डुका तो डू केहने लगता कि अक्छली यह मेरी ब्लेस पर थी खल रात मेरे साथ रही थी यह सुनते ही वो समझ जाता है कि यह दोनों डेट कर रहे हैं और वो भी सिरफ कल से और वो तो अपनी गर्फरेंड से काफी आगे बाख चुका था जबके तैसंग वहीं का वहीं खड़ा हुआ था वो पीचे से कहने लगता है कोई नहीं मैं भी अपनी गर्फरेंड से ही मिलने जा रहा हूँ लेकिन उदर ओहान के लिए एक नई टेंशन आ जाती है क्योंके तैसंग रोज रोज आफिस आ रहा था इसे लेकर सोशल मीडिया पर उसके बारे में गॉसिपस हो रही थी और यही नियूस पहल जाती कि वो आफिस में किसी को डेट कर रहा है तब ही तो वो रोजाना सूटिड बूटिड होकर वहां जाता है और इसके साथ-साथ वो अपने मैनेजर्स और टीम के साथ बहुत फ्री होता है इसका मतलब है उसकी गर्फरंड आफिस में से ही है अब इस नियूस के बाद से उन दोनों को एक दूसरे से फासला रखना होगा वो सिरफ वीडियो कॉल पर बात करते हैं और टैसंग और बियुदास हो जाता है क्योंकि जब से उसने डू को देखा था उसे ऐसी फीलिंग आ रही थी कि जैसे वो डू से बहुत पीछे रहा गया है और अब तो उन पर पाबंदियां भी लाग चुकी थी वो एक दूसरे से मिल भी नहीं सकते थे अब एक दिन ओहान चोरी-चोरी ओफिस में रूफटॉप पर जाकर तैसंग से वीडियो कॉल कर रही थी कि यहीं परी उन्हें अपने ओफिस का एक और कपल दिखाई देता है और वो था तैसंग का मैनेजर जंग उसकी गर्फरेंड भी ओफिस में से थी और यह तीसरा कपल था जो कि सीक्रिटली रूमेंस कर रहा था वो दोनों उनको देखते हैं तो काफी शॉक्ट रह जाते हैं और बहुत इंजॉय भी करते हैं सिचुएशन को और यह अंदाजा भी नहीं था कि उनके आफिस में इतने सारे कपल्स होंगे वो सोचते हैं कि हमार आफिस तो बहुत रूमेंटिक है अब एक दिन कंग ओहान को अपनी गाड़ी में छुपाकर उसे तैसंग से मिलाने के लिए लेकर जा रहा था कि यहीं पर यह एक एमर्जनसी कॉल आ जा जाती है और वो थी यूना और जैहून की वज़ा से उन दोनों नहीं अपने-पने मैनेजर्स को भुलाया था और यहां पर कंग और मिस्टर हान दोनों से मिलने के लिए जाते हैं वो बताते हैं कि हमारा बेबी आने वाला है और हम जल्दी शादी कर रहे हैं वो दोनों तो यह सुनकर शॉक्ट रह जाते हैं कहते हैं कि हमारी नाक के नीचे तुम दोनों कर रिष्टा इतना आगे तक बढ़ चुका था तुम लोग तो हमेशा एक दूसरे के हेटरी बने रहते थे और फिर उसके बाद सीरियस बात करते हैं कहते हैं कि तुम दोनों का इतना बड़ा फ्यूचर आगे खड़ा हुआ है तुम लोग सोच समझ के फैसला रहे ना लेकिन यूना और जैहुन कहते हैं कि हमारे लिए इस बेबी से बढ़कर और कुछ भी नहीं है चाहे हमारा कैरियर खतम हो जाएं लेकिन फिर भी हम लोग अपनी वैडिंग अनाउस करने वाले हैं वेल अब वो दोनों तो एक आइडियल कपल बनकर बैटे हुए थे लेकिन अब की बार लड़ाई किसी और की ही हो जाती है और वो थी कंकी और मिस्टर हान की वो दोनों सुला सफाई से बैटे हुए थे जबकि उनके मैनेजर्स की आपस में बहुत लड़ाई होती है उदर तैसंग बचारा सैड होकर अपने हमसाए डो के पास जाता है और उसे कहता है कि मिर लिए दो काफी बना कर लाना उसे डो के हाथ की काफी बहुत पसंद थी और फिर उसे शेयर करने लगता है कि इतने दिन होगे मैंने ओहान की शकल भी नहीं देखी तब उसे मशवरा मिलता है कि जल्दी जैहूं की और यूना की शादी होने वारी है और यहाँ पर वहान भी खड़ी होई होती है कि इतने में तैसंग भी आ जाता है और इसी वेडिंग को टेंड करने के बहारे वो दोनों एक दूसरे को देख लेते हैं और बताते हैं कि एक दूसरे को कितना मिस किया था और फिर उसके बादा में CEO को दिखाते हैं वो आज अपने पास कंग को बलाता है और कहता है कि मैं जल्दी रिटार्मेंट लेने वाला हूँ और वो चाता था कि उसके बाद इस एजनसी को कंग ही संभाले एक्शली कंग वहाँ पर सबसे ज़्यादा रिस्पोंसिबल था और वो ही डिजर्व करता था कि इस एजनसी का फ्यूचर डारेक्टर बने जबकि तैसंग विचारा तरप रहा था अकेले में और उसे बहुत सारे वीर्ड से आईडियास भी आते हैं वो फोन पर एक दिन ओहान को बताता है कि मैं अपना गेट अप चेंज करके तुम्हार साथ डेट पर चलूँगा और उसे तरह तरह के मास्क और विग लगा कर दिखाता है कि हम इस तरह से भी डेट पर जा सकते हैं लेकिन ओहान कहती है गलीन फिर भी अगर तुमें किसी ने इस तरह पकर लिया तो वही पर ही उनकी टीम भी शूटिंग के लिए आई हुई थी उसी शहर में यहां पर डाय ही तो उसे देखते ही पहचान जाती इतनी दूर से कि यह कोई और नहीं बलके मेरा फेवरिट स्टार तैसंग ही है मुझाते उसे अवास दे देती है अब वह बचारा तो एक ही लम्हे में पकड़ा गया था ओहान भी चोरी चोरी यह सारा कुछ दूर खड़ी देख रही थी और उसे नजर आता है और उसे यही नजर आता है कि उनका सारा प्लैन खुट डे लाइन लग चुका है अब किसी तरह से उन से बचके वो लोग बाहर तो निकलाते हैं और उसके बाद तैसंग अपनी गर्ल फ्रेंड को एक लाइफल लेकर जाता है उसने एक रेडिशनल सुीर्स की शॉप प्लैन की हुई थी कि वो वहाँ पर जाएंगे लेकिन वो देखते हैं तो वहाँ पर लंबी लाइन लगी होती है क्योंकि जैहून और यूना दोनों अपने हानी मून के लिए उसी शहर में आये हुए थे और उसी शॉप पर बैटे थे अब नेक्स्ट वो लोग एक और जगा जाते हैं जो कि तैसंग को लगता था कि बिल्कुल क्वाइट है वहाँ पर सेल्फिज ले रहे थे कि इतने में वहाँ पर बहुत सारे लोग आ जाते हैं जिन्होंने कैमराज उठाए हुए थे और पिर देखकर पता चलता है कि यहीं पर ही तो वो लोग शूट करने के लिए हैं अब तैसंग बिचाने का मूट बहुत खराब हो जाता है वो गाड़ी में सैट सैट बैटा था कि कांगा कर कहता है कि तो मुझे तुम पर बहुत दया आ रही है देखो मैं तो अपनी गर्फरंड को जहां चाहूं गुमा फिरा सकता हूं लेकिन ओहान तैसंग को कहती है कि तुम अपना दिल छोटा ना करूँ तुम्हारे साथ इस गाड़ी में ड्राइव करते वे भी मेरे लिए एक ब्रिलियन्ट डेट है जहां पर तुम हो मैं वहीं पर खुश हूं अब उन्होंने होटेल में एक जगा पर अपनी बुकिंग कराई हुई थी जो कि बिल्कुल साइलेंट सी जगा थी वहां पर तैसंग और ओहान सारा दिन कमरे में ही रहते हैं लेकिन बाद में तैसंग कहता है कि मैं अपनी गर्फर्ण हो कहीं बाहर लेकर जाना चाता हूँ ओहान काफी डरी हुई थी लेकिन फिर भी वो लोग चले जाते हैं वहां पर जाकर वो देखते हैं तो उनके सारी कोलीक्स भी वहां मौजूद थे एक्शली तैसंग ने वहां पर सारों को ही बुला लिया था और यहां पर अब तीन कपल्स बन चुके थे और यह कपल्स तीनों इकठे बैठकर काफी इंजुआए करते हैं और इकठे खाना खाते हैं इन सब ने यहां पर बहुत इंजुआए किया था वहां से वापस जाते हुए ओहान और तैसंग दोनों वाक करते हुए जा रहे थे यहां पर वो एक शूटिंग स्टार देखते हैं तो विश मांगने लगते हैं ओहान पूछ थी है तुमने क्या मांगा तो तैसंग कहने लगता है कि मैंने ये विश्मांगी कि मैं पूरी दुनिया को बता सकू कि मैं कितनी सुन्दर सी लड़की को डेट कर रहा हूँ अब उसके बादवापतें उसी छोटे से होटेल के रूम में वापस आ जाते हैं ऑर यहां पर तैसंग उहान को किस करता हैं और दोनों इकटे बहुत सारे क्वालिटि टाइम्स प्लेट करता हैं तैसंग उहान को जगाता है और उसे कहता है कि तुम आज पहले से भी ज़दा संदर लग रही हो और फिर उसे अगले दिन अपने साथ एक जगा डेट पर लेकर जाता है लेकिन जाकर देखते हैं तो वहाँ पर मिस्टर डू और चुए दोनों डेट पर आये हुए थे वो सोचते हैं कि यहां से कहीं और ही जाना पड़ेगा वो से वुड्स में ले जाता हैं कहते फॉरस्ट में तो कोई नहीं आया होगा लेकिन वहाँ पर तो कंग और जियोंग आये हुए थे और उनके तीसरे पॉइंट पर पहले से यूना और जैहूं मौजूद थे वो सोचते हैं कि क्या हमें भी कभी कोई प्राइविट पॉइंट मिलेगा और उसके बाद वो लोग एक जगा सी साइट पर किसी को भी नहीं देखते तो वहीं पर खड़े होकर इंजुआए करने लगते हैं लेकिन यहां पर ओहान को एक एमरजनसी कॉल आ जाती है तैसंग तुरांती कह देता है कि हाँ मैं उसे का रहा हूँ अनांस कर दो अफिशली अब फाइनली उन दोनों ने फैसला किया था कि वो अपना रिलेशनशिप पब्लिक कर देंगे तैसंग कहता है कि ओहान जब मैं तुम्हारे साथ हूँ तुम्हें किसी से डरने की कोई जरूरत नहीं और इसके साथ ही वो दोनों किस करते हैं और पिर हमें थोड़े अरसे बाद का सीन दिखाते हैं सब की लाइफ पिलकुल सेट जा रही थी मिस्टर कंग नया सीईयो बन चुका था दाहे का ड्रामा हिट गया था और उसे बहुत सी नई आफर जा रही थी और इसके साथ साथ जैहुन और यूना दोनों स्टार कपल बन चुके थे और बहुत से ब्रैंड्स उन्हें अपनी प्रमोशन के लिए हायर कर रहे थे उनका कैरियर खत्म होने की बजाए और भी चरसा जा रहा था जबके ओहान और तैसंग दोनों खुलकर डेट कर रहे थे पुरी दुनिया उन्हें जानती थी और उन्हें आप किसी से चुपने की कोई जरूरत नहीं थी और बस इसी के साथ ही इस कहानी के हैपी अंडिंग हो जा दिया थैंक यू फॉर वाचिंग बाई बाई